Hello friends, again welcome to my channel Swapan Kumar. Friends, ये हमारा जो अभी मैं जो प्लेलिस्ट में जो सीरीज बना रहा हूँ search engine optimization की कोर्स की, सो कंप्लीटेड मैं कर रहा हूँ वन बाय वन। आप देख सकते हो यहाँ पे फुल SEO course के बारे में मैंने पूरी डिटेल्स बताए हैं। नेक्स्ट मैंने इंट्रोडक्शंस बताए थे। थर्ड मैंने आपको ऑन पेज कीवर्ड रिसर्च और एनालिसिस बताई थी। और फोर्थ में मैंने ऑन पेज बिल्कुल प्रैक्टिकली करके बताया था कैसे कंटेंट ऐड करने हैं, कैसे मेटा टैग्स लगाने हैं, इमेज कैसे नाम क्रिएट करने हैं, यूआरएल optimization करने हैं, कैसे करने हैं। तो इसमें बहुत सारे चीज़ें थी ऐसी जो बिल्कुल नई टेक्नोलॉजी थे 2023 की। सो मैंने इसमें सारे कवर किए हैं। नेक्स्ट तो हमारा जो आज का टॉपिक है वो है technical SEO. सो जो technical SEO है ये हमारा सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है और मैं आज आपको वो सारे फंक्शंस जो भी वर्क होते हैं search engine optimization के अंदर, स्ट्रैटेजी कैसे हम technical SEO को रिजॉल्व कर सकते हैं उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। फिर मैं चाहूँगा मेरे चैनल्स पे आप बने रहो लास्ट तक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स करें। So let's start technical SEO. So हम आज के डेट में क्या कवर करने जा रहे हैं। सबसे पहला है Sitemap की क्या इंपॉर्टेंस है, sitemap XML, HTML sitemap, robots.txt, canonical tags issues, optimization, broken links के बारे में डिस्कस करेंगे। 404, 301, 302, Schema.org, structure data, add structure data कैसे हम साइट में ऐड करते हैं, ओपन ग्राफ प्रोटोकॉल, उसके बाद हम लोग करेंगे फ्रेंड्स ट्विटर कार्ड कैसे हम बनाएंगे मेटा टैग्स के अंदर, चेक वेबसाइट की स्पीड कैसे चेक करेंगे, डिक्रीज कैसे करेंगे, page loading time, accessibility, indexing and crawling, speed, mobile friendliness, URL structure, internal linking, schema markup, HTTPS and website security के बारे में भी डिस्कस करेंगे, एरर पेज एंड रीडायरेक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, okay, and open graph tags के बारे में डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स तो पहले चलते हैं Sitemap क्या होता है। Sitemap क्या होता है फ्रेंड्स? Sitemap एक बिल्कुल एक तरह से एक समझो कि जो जितने भी पेजेस आपके वेबसाइट के अंदर होती है, जैसे मैं कहूँ कि ये मेरे साइट है, जस्ट ए मिनट, ये मेरी साइट है और इसके अंदर जो जितने भी पेजेज होंगे, राइट, जितने भी हमारी services, about us, blogs, contact us, वो सारे हमारे उस Sitemap में आनी चाहिए। तो इसके लिए हम लोग क्या करते हैं कि Sitemap को आप ऐसे समझो कि एक ये जो सिस्टम है, a file that list all the pages on your website, एक जगह ही वो सारे लिस्ट में आते हैं। It help search engine understand the structure and organization of your website content. Sitemaps are important as they aid in indexing and crawling, ensuring that search engines can discover and include all relevant pages in their search results. कहने का पर्पस ये है, जो Sitemap बनते हैं इसका पर्पस ये होता है कि हमारे जो भी नए पेजेज है या एग्जिस्टिंग पेजेज है वो इंडेक्स से कराने के पर्पज़ से हम SITEMAP क्रिएट करते हैं। जब भी आप नए पेजेस बनाओगे तो वो ऑटोमेटिकली ऐड हो जाते हैं, या तो हमें HTML साइट है तो वहाँ पे साइट HTML हमें क्रिएट करने पड़ते हैं। तो अभी जैसे मैं कहूँ कि मैं SITEMAP में चेक करता हूँ कि कैसे होते हैं। Okay, sitemap dot XML, अभी मैं आ जाता हूँ एक सेकेंड अपने ब्लॉग के अंदर, ब्लॉग के अंदर चेक करते हैं ब्लॉग। अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे SITEMAP होते हैं। जैसे मैंने जो अपना ब्लॉग इंटीग्रेशन कर रखा है उसमें आप देखो कि मैंने किस तरीके से पोस्ट आ रहे हैं, पेज आ रहे हैं। जब मैं पोस्ट पे क्लिक करूँगा तो जितने भी पोस्ट मैंने यहाँ पे की है वो सारे यहाँ पे आ रही हैं, राइट। और जो पेजेज है यहाँ पे अगर होंगे वो पेजेस तो यहाँ पे डिस्प्ले होंगे, ये आ रहे हैं सैम्पल पेजेज ब्लॉग्स। तो ये हमारे दो पेजेज है। और उसके बाद हमारे यहाँ पे पोस्ट है, जितने भी पोस्ट मैं यहाँ पे नए करता जाऊँगा वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड होते जाएंगे, क्योंकि इसको मैंने जो भी ब्लॉग है वो वर्डप्रेस में है और इसे मैंने योस्ट SEO से इंटीग्रेट कर रखा है। जो मेरी जो साइट की जो blog sitemap dot X M L वो अभी हमें क्रिएट करना है, बिकॉज मैं अभी साइट पे बहुत सारे मैंने जो मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि अभी हम इसमें बहुत सारी चीज़ें हम ऐड कर रहे हैं। फ्रेंड मैंने इसमें कंटेंट ऐड कर दिया, बट इस कंटेंट को स्ट्रक्चर एक जो दिखने का वे, एक एक प्रोफेशनल लुकिंग, वो मुझे डिजाइनर से करवाने पड़ेंगे। रेस्ट ऑफ द मैंने सारे कंटेंट यहाँ पे अपडेट कर दिए, राइट। इसमें इमेजेस लगाने हैं, इसमें फंक्शनलिटी यूज करनी है, इसमें मुझे वो बतानी है जो एक डिफरेंट क्यों हूँ मैं अलग दूसरे से, वो सारे कुछ मैंने यहाँ पे अपने कंटेंट में ऐड किए। ओके, सो जैसे ही मेरी ये कंटेंट रेडी हो जाएगी मैं sitemap dot X M L create करूँगा। अब आपको क्रिएट कैसे करना है, तो आपको कुछ नहीं करना है फ्रेंड, आपको यहाँ पे लिखना है, गूगल में जाना है और यहाँ पे लिखना है create sitemap dot X M L. Okay, यहाँ पे आएंगे तो एक पहली जो साइट आती है X M L hyphen site maps dot com, इस पे आना है और यहाँ पे आकर और अपनी पूरी जो आपकी डोमेन है कंट्रोल सी कंट्रोल वी और इसे स्टार्ट कर देना है। ये ऑटोमेटिकली क्रिएट कर देगा आपका sitemap dot X M L. मैंने इसी वजह से इसको अपडेट नहीं किया था क्योंकि मेरे को अभी इंटरनल पेज की सारी कंटेंट को चेंज करनी है। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये कैसा दिखता है। View sitemap, download your, ये देखो फ्रेंड ये इस तरीके से दिखते हैं। Download your the X M L sitemap, मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ और उसके बाद ये देखो ये इस तरीके से देखो, इसमें सारे मेरे पेजेज आ गए, इसमें इंडेक्स पेज आ गए, about us, S E O, P P C, social media, content, link building, आप देख सकते हो यहाँ पे सारी पेजेस यहाँ पे आ गई हैं। सो हमारा पर्पस ये है इसे ऐड करने का कि जो पेजेज में हमें कंटेंट चेंज करूँ वो बिल्कुल रेफ्रेश मोड में आए, वो रेफ्रेश मोड में आएंगे तो मुझे अच्छा रिजल्ट्स मिल सकते हैं। इसीलिए मैंने अभी तक SITEMAP नहीं बनाया इसके, राइट। आपको बता दिया कैसे क्रिएट करने हैं। How to submit a sitemap XML. अब आपके पास सबमिट साइट आ गए, सबमिट ए आ गई, ये XML आ गई, ये बन करके मेरे पास रेडी है। अब मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है। ओके, ये आप देखो कैसे दिखते हैं ये sitemap dot X M L.
सो ये हमारे हो गए sitemap dot X M L, ये मेरे पास पूरी आगे डिटेल्स। अब इसे हमें सबमिट करने होते हैं, इसे हमें लाइव साइटों पे डालने पड़ेंगे पहले। तो लाइव साइट पे डालने के लिए आपके पास एफ टी पी डिटेल्स होनी चाहिए, नहीं है तो आप कंट्रोल पैनल को भी डायरेक्ट यूज़ करके कर सकते हैं। और जैसे ही वो डेटा आपके पास आ जाती है तो आपको क्या करना है, गूगल में जाना है, Google dot co dot in में, right. Google dot co dot in में जाने के बाद वेब मास्टर टूल पे आना है। वेब मास्टर टूल के पास आने के पास गूगल सर्च कंसोल में आनी है और स्टार्ट नाउ पे क्लिक करने हैं। अगर आप यहाँ पे लॉगिन हो तो आपके पास लॉगिन आ जाएंगे, अदरवाइज ये आपसे रजिस्ट्रेशन कराना है तो रजिस्ट्रेशन करके आप लॉगिन कर सकते हो जीमेल के अकाउंट में, राइट। ये मेरी एडमिन प्लस की आ गई है। अब यहाँ पे आना है और यहाँ पे देखो जैसे ही मैं यहाँ पे इसके आता हूँ फ्रंट पे, तो यहाँ पे साइट मैप्स के ऑप्शन है, Sitemap पे क्लिक करना है और यहाँ पे आके अपनी जो site map dot X M L file है उसे सबमिट करना है। लेकिन ये कब सबमिट होंगे, जब आपका लाइव डेटा में होगा। वो लाइव आपको एफ टी पी में जाके वहाँ पे अपलोड करने पड़ेंगे और तब ये आपका वर्क करेगा और फिर उसके बाद आप यहाँ से सबमिट करेंगे। तो क्या करेगा गूगल अपने हिसाब से उसे प्रोसेस करता है, वो कैसे में आपका हेल्प करेगा, वो इंडेक्सिंग में आपकी हेल्प करेगी ताकि आपकी सारी पेजेज इंडेक्स हो जो आपकी इंपॉर्टेंट पेजेज हो, राइट। तो ये फॉर्मूला है Sitemap को ऐड करने की। अब मैं आता हूँ H T M L sitemap की क्या वैल्यू होती है। फिर होता क्या है कि आपने XML तो बना दी जिससे आपकी सर्च के लिए अकॉर्डिंग हो गई। H T M L sitemap बनाने का पर्पस ये होता है कि जैसे मैंने H T M L sitemap बना दूँ इसमें, ओके, अपने साइट में एडमिन प्लस में, तो क्या होगा, पेजेज यही सारे आएंगे, बट उसकी एक कैस्केडिंग स्टाइल शीट, एक जो प्रोफेशनल लुक होता है वो देना होता है। तो मैं क्या करूँगा, एक स्लैश करके एक जो रिकमेंडेशन होगी वो site map dot H T M L एक फाइल बनाऊंगा और उस पर वो सारे लिंक्स डालूंगा, होम, ये उसके बाद आएंगे अबाउट अस, सर्विसेज के अंदर जितने भी सर्विसेज है विथ लिंक, ब्लॉग के लिंक आएंगे, कॉन्टैक्ट आएंगे, रिक्वेस्ट कोट आएंगे। तो ये सारे लिंक यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे आने के बाद वो सारी डेटा वो दिखने में थोड़ा सा अच्छी लगेगी। और उसकी एक लिंक मैं यहाँ पे डाल दूंगा Sitemap करके, Sitemap, और उसे वहाँ से लिंक कर दूंगा डॉट एच टी एम एल को। तो क्या होंगे कि एक प्रोसेस होते हैं जो मतलब कि एक जैसे होता है क्या कि बहुत सारे पेज हो जाते हैं, जबकि हज़ार वेब पेजेस की साइटें हो जाती है, तो प्रॉब्लम क्या आती है, प्रॉब्लम ये आती है कि अगर मेरे को SEO में बहुत सारे टॉपिक्स पे मैंने कवर कर रखा है तो यूजर्स कहाँ से जाएगा देखने, तो उससे कॉम्प्लिकेटेड लगते हैं वो चीज़ें। तो मैं चाहता हूँ कि वो पेजेज उसको HTML के थ्रू, यानी कि site map dot H T M L पे जाए, और वहाँ पे जो मैंने ट्री ट्री की स्ट्रक्चर बना रखी है उसके थ्रू वो वहाँ पे देख सके। मैक्सिमम लोग आज की डेट में HTML file नहीं बनाते, बट मेरा कंसर्न है कि आप बनाओ जिससे आपको बेनिफिट्स होगा, राइट।
मैं देखता हूँ कि चेक करता हूँ, शायद किसी साइट में वो मिल भी सकती है डेटा। जस्ट मिनट, मैं देखता हूँ एसईओ कंपनी इंडिया, देखते हैं शायद हो कहीं ना कहीं। सो मैं आपको लाइव दिखा दूंगा उससे कि कैसे बनाने हैं। जैसे पेज ट्रैफिक बहुत पुरानी कंपनी है और मैं लिखता हूँ site map dot S T M, S T M, ओहो, page T R A W F I C dot com, ये आगे page traffic dot in slash site map dot H T M L. देखते हैं इन्होंने बना रखा है या नहीं। Error 404 S U, just minute in S T M. तो आप देख रहे हो कोई नहीं बनाता इस तरीके से। हो सकता हो इन्होंने कोई अपनी टेक्नोलॉजी यूज़ की हो तो वहाँ पे कहीं ना कहीं लिंक दे रखा हो Sitemap. ये देखते हैं क्या है, पेस्ट है। ये देखिए फ्रेंड्स आ गया ना ये। तो जो इनका फ़ायदा ये है कि आप देख लो यहाँ पे आने के बाद आपको सारा डेटा यहाँ पे दिख जाती है। जो भी पेज में अपडेट करना है, नए पेज बनाना है, उसे यहाँ पे मैं अपडेट कर दूंगा। तो एक जो प्रोसेस होता है कि अगर मेरे को कोई पेजेस को पता ही नहीं चला कि कितने चार्ज चीज़ें हैं यहाँ पे, तो वो सारी मैं एक जगह आके चेक कर सकता हूँ। मुझे जो ज़रूरत होगी मैं उस पेज पे जा सकता हूँ। जैसे how to dominate and win S E O, how to dominate S E O 2023। तो इस तरीके से मैं किसी भी पेज को यहाँ पे देख सकता हूँ और जा सकता हूँ कितने ब्लॉग्स पब्लिश है, क्या मुझे चाहिए, कौन सा डिलीट, किसे डिलीट करनी है। तो everything is available in the site map dot H T M L और आपको इसको बनाना चाहिए, राइट। नेक्स्ट आते हैं robo dot T X T. फिर गूगल ने अपने हिसाब से एक एक मिनट, हाँ, गूगल ने अपने हिसाब से इतनी एक्सेस आपको दे रखी है कि किस पेजेस को आपको यूजर्स के लिए शो करने हैं, किससे अपने लिए रखना है, ये मायने रखता है। इसका ज़रूरत इसलिए आप पड़ी जब आप प्रोडक्ट साइट पे काम करोगे और जब हज़ारों ऑफ द प्रोडक्ट्स होते हैं, डेली लोड करना होता है नई साइट प्रोडक्ट से, तो वहाँ पे क्या करोगे, एवरीथिंग एक्सेस आप नहीं दे सकते किसी कस्टमर को, तो उसको वो एक्सेस आपके पास होती है जो सर्वर साइट कहलाती है। और उसी एक्सेस को बनाने के लिए गूगल ने रोबो डॉट टी एक्स टी को लाया यहाँ पे कि किस पेज को एक्सेस देनी है और किस पेज को एक्सेस नहीं देनी है, ये आपको ध्यान में रखना है, राइट। तो आपको इसको ध्यान में रखते हुए आपको रोबो डॉट टी एक्स टी बनानी है जो इस तरीके से होते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कस्टमर के साइट पे रोबो डॉट टी एक्स टी, ये आ गए। तो आप देखो मेन जो फॉर्मूला होता है इसमें Sitemap आती है, जो Sitemap आप बनाते हो उस तरीके से, तो आपको यहाँ पे Sitemap के लिंक देने हैं और उसके बाद यूजर एजेंट कॉलन स्टार करनी है और डिसअलाउ इक्वल टू ये। अभी मैं जैसे हम मुझे अपनी रोबो डॉट टी एक्स टी चाहिए साइट के लिए, तो मैं कैसा बनाऊंगा मैं आपको बताता हूँ।
पहले क्या करूँगा मैं कि यहाँ से ना इनके robo dot T X T को डाउनलोड कर लूँगा, रोबो डॉट टी एक्स टी। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रोबोट्स डॉट, ये फाइल का नाम होगा robots dot dot T X T, right. ये हो गया अपलोड। अब मैं इसे क्लोज कर देता हूँ। चूँकि मेरी सर्विसेज साइट है और मेरे को नहीं लगता है किसी पेज को एक्सेस नहीं देना चाहिए, सारी जो ये एक्सेस मुझे देना, मैं यहाँ से आऊँगा, ओपन करना है और उसके ओपन विथ, और मुझे सारे पेज को एक्सेस देना है तो मैं डेफिनेटली दूंगा, पहले इसे चेंज करूँगा जो मेरी यहाँ पे है। सो मैं यहाँ पे लिखूँगा अपने साइट का U R L admin plus dot com, जैसे मैं लिख रहा हूँ आपको इसी तरीके से लिखने हैं, site map dot X M L. अगर आपकी एच टी एम एल साइट है तो आपकी ये लिंक जाएंगे site map dot X M L. User agent colon star आएंगे ही आएंगे, और डिसअलाउ ये सब चीज़ें हट जानी है, ठीक है। आपको मैं आपको बता देता हूँ जो एक्सेस देने हैं ये मैंने सारे हटा दिए, और डिसअलाउ में मुझे कुछ भी ऐसा नहीं है कि जो मैं ये नहीं कर सकता, तो मुझे सारे एक्सेस देने सारी पेजेज की, तो मैं इसको डिसअलाउ कॉलन लेके स्पेस छोड़ दूंगा, कुछ नहीं करूँगा और इसे सेव कर दूंगा। अगर आप चाहते हो कि किसी सर्च इंजन को एक्सेस ना दे तो आप यहाँ पे इस तरीके से स्लैश लगा देंगे, राइट। तो क्या होगा, ये लगा देने से आपने किसी भी सर्च इंजन को एक्सेस नहीं दिया तो वो कहीं भी नहीं दिखेंगे। तो ये गलती नहीं करनी है, एक्सेस देनी है और इसको हटा के और इसको सेव कर लेंगे। ये आपकी बन गई robo dot T X T file. और robo dot T X T file भी आपको डायरेक्ट जाके जहां आपकी लाइव साइट है वहां पे इसे अपलोड करनी है और फिर वेब मास्टर में आनी है, राइट। और यहाँ पे आकर आपको चेक करनी है कि साइट मैप यहाँ पे robo dot T X T upload है या नहीं अपलोड है। कैसे जाएंगे तो आपको लिखना पड़ेगा web master, web master tools robots dot T X T, right. ये आ गए robot, robot tools testing tools. आप आके यहाँ पे चेक कर सकते हो। अपनी प्रॉपर्टी चूज करेंगे admin plus, add property now नहीं, अभी चूंकि मेरे में ऐड नहीं है इसीलिए नहीं आ रहे हैं, राइट। लेकिन आपको चूज करने, ये देखो ये आ गया ना robo dot T X T check, कहीं है ही नहीं मेरे पे, क्योंकि जब तक मैं उसे इंस्टॉल करके वहाँ पे अपलोड नहीं करूँगा तब तक वो चीज़ें नहीं आएंगी, राइट। तो आपको ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है, आपको ये चीज़ों को पहले लाइव साइट पे अपलोड करने हैं और तब यहाँ पे आपके आगे आकर दिखाने हैं। मैं चलिए आपको लाइव साइट पे इम्प्लीमेंट करके डायरेक्ट दिखा देता हूँ, क्योंकि मैंने दोनों पेजेस बना लिए हैं, राइट। तो मैं जाता हूँ लाइव अपने लाइव साइट पे और लाइव मैं इस पर पहले लॉगिन कर लूँ, Hostinger, Hostinger dot in login. अगर आपके पास एफ टी पी एक्सेस है तो आप F T P access use कर सकते हैं। और मेरे को कंट्रोल सी, तो मैं इसे यहाँ से लॉगिन कर लूँगा। लॉगिन करने के बाद मेरे को जाना है अपने साइट एडमिन प्लस में। अब ये ओपन हो गया। मेरे को आना होस्टिंग में, होस्टिंग के अंदर आनी है। फोर वेबसाइट मेरी जो है वहाँ पे आ गया एडमिन प्लस, ये मैंने एडमिन प्लस में आ गया और फिर इसके फाइल मैनेजर में आ गया जहाँ पे मेरी सारी फाइल्स है अवेलेबल। ये आ गया, मैंने क्लिक कर दिया पब्लिक HTML। अब मुझे अपलोड करने हैं तो मैं यहाँ पे जाऊँगा और यहाँ पे फाइल सेलेक्ट करूँगा और जो जो फाइल मैंने बनाई है वो चीज़ें मैं जहाँ पे मेरी होंगी वहाँ पे मैं एक तो रोबोट डॉट टी एक्स टी है और एक Sitemap है ओपन। देखो फ्रेंड ये चीज़ें दोनों आ गई हैं, Sitemap आ गई हैं और ये देखिए रोबोट डॉट मेरे लाइव साइट पे आ गई है। सो अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसे यहाँ पे सबमिट कर सकता हूँ। जैसे ही सबमिट करूँगा तो ये सबमिटिंग Sitemap होने लगेंगे। Sitemap सक्सेसफुली एडेड, ये आ गए। अब ये अपना अपडेट चलता रहेगा, राइट। और एक रोबोट डॉट टी एक्स टी को भी मैं चेक कर लेता हूँ, टेस्ट करते हैं, slash R O B O T S dot T X T test allowed, ठीक है। अब ये कुछ देर में आ जाएगा। मैं सी live robot dot T X T, तो आप देखो मेरे आगे ना admin plus dot com robot dot T X T है, मैंने यूजर एजेंट, यही चीज़ें आप यहाँ पे इंस्टॉल करने हैं। अपने आप को यहाँ पे आके यू आर एल चेंज करो अपना और sitemap dot X M L as it is रहने दो। सारे पेजेस की एक्सेस देनी है तो दे सकते हो, अदरवाइज किसी पेज की आपको एक्सेस नहीं देनी है। जैसे मान लीजिए प्रोडक्ट पेज हो, लॉगिन पेज हो, जो आपका फुल नाम बना रखा है लॉगिन, उसी नाम को आपको यहाँ पे आना है और उसके एक्सेस नहीं करना। करना क्या है, dis A double L O W disallow करके, और उसके बाद लॉगिन पेज है तो login dot P H P जो भी है नाम आपका, उसको यहाँ पे आके इस तरीके से ऐड कर देना है। सो, आपका इस पेज को गूगल के लिए, मतलब कि सर्च इंजन के लिए तो, और आपके जो यूजर्स आते हैं उनके लिए कोई एक्सेस नहीं होगा, ठीक है। जो आपके सर्वर साइट की है उसकी एक्सेस नहीं देनी है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है, राइट। तो आपसे के रोबोट डॉट टी एक्स टी की इम्प्लीमेंटेशन कैसे करनी है, ओके। अब आप बात करते हो फिर canonical tags issues and optimization. क्या होता है जब आप साइट बना रहे होते हो तो कहीं क्या कुछ ऐसी पेजेस तो नहीं बन गई जो डुप्लीकेट पेजेस बन जाए।
इसी डुप्लीकेट पेजेस को दूर करने के लिए Canonical टैग को यूज करते हैं। आप पढ़ो यहाँ पे, canonical tags are HTML tags used to specify the preferred version of a web page when multiple version exist. This helps prevent duplicate content issues. If you, for example, if you have multiple pages with similar content, you can add a canonical tag to indicate the primary version, primary version that should be indexed by search engines. कहने का ये पर्पस है कि अगर मान लो कि मेरी जो साइट है, मैं आता हूँ अपने साइट पे पहले, और ये मेरी SEO की पेज है, ठीक है। मैं इसे उठाता हूँ यहाँ पे कंट्रोल सी, और ये यहाँ पे मैंने इसको ये किया कंट्रोल we. ओके, मैं आपको दिखाता हूँ Canonical टैग्स कैसे ऐड होते हैं। कंट्रोल you, Canonical ये रहे, जो भी है आपको यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ किस तरह से करना है Canonical के यूज। Canonical आ गए यहाँ पे आपकी, अगर ये पेज है सिंगल पेज है, मैंने कंट्रोल सी किया, यहाँ पे आकर मैं अपना पेज का ये लिंक यहाँ पे डाल दूंगा और इसे हेड सेक्शन के अंदर रखना है आपको। इसके लगाने से ये होगा कि मेरे पास जो भी डुप्लीकेट कोई ऐसी पेजेस नहीं है। सो गूगल के माइंड में रहेगा कि जब भी मैं SEO के लिए जाता हूँ तो डेफिनेटली मेरे को इसी पेज को ही रखना है, इसके अलावा कोई पेजेस नहीं रखना है। इन द फ्यूचर मैं इसके अंदर बहुत सारे स्ट्रक्चर बनाता हूँ, कीवर्ड रिसर्च, SEO के और भी पेजेस जैसे SEO services, SEO company services, कुछ भी इस तरीके, SEO एजेंसी। तो मैं चाहूँगा कि मेरे का जो Canonical हो ना सेम हो, तो ये पेजेस तो चेंज हो जाएगी। जैसे मैंने कहा कि ये बनाया मैंने SEO services dash services dot HTML, लेकिन मेरा Canonical यही पेजेस होंगे, यानी कि मैं गूगल को बता रहा हूँ कि मेरे दो डिफरेंट पेजेज है बट मेरा Canonical एक ही है, यानी कि ये इसी को रिडायरेक्ट करेगा। मतलब मेरे को चाहिए कि इसी पेज को वैल्यू दे, अदरवाइज वो किसी पेज को वैल्यू नहीं दे। इसीलिए हम Canonical टैग्स को यूज़ करते हैं। बहुत ही सिंपल मोड में मैं बता रहा हूँ कि Canonical होते क्या है, मतलब कि आपकी डुप्लीकेसी नहीं होनी चाहिए, इसी वजह से इसको बनाया गया है। गूगल की तरफ से कुछ एक गाइडलाइंस है जिसको फॉलो करना है और वो आपको यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ। तो फ्रेंड जो गूगल की गाइडलाइंस है वो इस वीडियो में मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाल दूंगा, आप वहाँ पे देख सकते हो कि इसके क्या गाइडलाइंस हैं, राइट। बाकी मैं अपने ब्लॉग्स में भी इसे ऐड करूँगा कुछ दिनों में, तो मैं उस लिंक को भी वहाँ पे ऐड कर दूंगा। So you can see here क्या कंटेंट की वैल्यू किस तरह से होती है, क्या क्या इग्नोर करना है, क्या क्या करना है, क्या उनके टर्म कंडीशन है, everything I will be cover, right. मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ I will be cover in blog. Okay fine.
अब मैं कैनोनिकल इश्यूज के बाद फ्रेंड्स मैं बात करता हूँ Broken Links. क्या होता है कि 10 पेज की साइट है तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि आप फाइंड कर लोगे कहाँ पे लिंक ब्रेक हो रहे हैं, कहाँ पे हो रहे हैं, और बिना टूल्स के फ्रेंड्स प्रॉब्लम तो आती है। अगर आपका मल्टीपल वेब पेजेस की साइट हो, 1000 पेजेस की साइट हो, 2000 पेजेस की साइट हो, 10,000 पेजेस की साइट हो, तो क्या आप सिंगल सिंगल करते जाओगे, सर्च करोगे, तब पॉसिबिलिटीज़ नहीं बनती है। Broken Links का मतलब ये होता है कोई पेज ऐसा है जो पहले था आपके एग्जिस्टिंग साइट पे लेकिन अभी नहीं है, that is called a broken links. कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने यहाँ पे कुछ भी लिख दिया, जस्ट मिनट, मैंने यहाँ पे कुछ भी लिखा, तो अगर ये पेजेस होंगे तो आएंगे, अदरवाइज नहीं आनी चाहिए, होना तो ये चाहिए 404 पे जाना चाहिए। क्योंकि मेरी साइट अभी डेवलप मोड में है इसलिए ये यहाँ पे दिख नहीं रही है, लेकिन किसी और अनदर साइटों में मैं ये करता हूँ, ओके, मैंने इस पर क्लिक किया तो आप देखो क्या आ रहा है। ये मेरी फुल फ्लेज वेबसाइट है जिसको मैं अपडेट करता रहता हूँ, हेल्थ से रिलेटेड है। अभी आप देखो error 404 page not found, go home, मतलब कि कोई पेजेस नहीं मिले। तो मैं चाहता हूँ कि मैं एक पेज बना लूँ 404 की। 404 करता क्या है, वो सारी पेजेस को लेगा जो ऑलरेडी ब्रोकन है। तो अगर मान लो कि आपने मल्टीपल ऑफ, ऑफ द पेजेस हैं आपके साइट में, 2000 है, अब बहुत सारी पेजेस आपको ज़रूरत ही नहीं है, डिलीट करना है, और आपने गलती से डिलीट किया, कोई मिस हो गई, तो आप यहाँ से उन चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हो। वो पेजेस नहीं मिलेंगे तो डेफिनेटली 404 होगी, यानी गूगल के लिए ये काम ईजी हो गया। आपके पेजेस को पहचानना, कौन सी पेजेस वर्किंग है और कौन सी पेजेस वर्किंग नहीं है। आपको साइट पे लोड नहीं देनी है, आपको बिल्कुल साइट को बिल्कुल तरीके से मैनेज करना है, स्पीड की, आपके एक टेक्निकल इश्यूज की, जितनी सॉल्व आप इश्यूज को रखोगे यानी कि 100%, तो डेफिनेटली उतनी ही प्योर रैंकिंग जिसको हम कहते हैं गूगल के अंदर, वो मिलेंगे आपको। इसको आपको ध्यान रखना है। 404, 404 का मतलब क्या होता है कि अगर कोई पेजेज गूगल को नहीं मिल रहा है या आपको नहीं मिल रहा है या किसी यूजर्स को नहीं मिल रहा है, तो वो आपके 404 पेजेस पे आना चाहिए। या तो आप इसे 404 की एक पेज बना लो, या तो आप डेवलपर से उसे रिडायरेक्ट कर दो होम पेज पे, जिससे कि कोई भी पेज उसे ना मिले तो डेफिनेटली वो होम पेज पे चला जाए, राइट। तो इसको इम्प्लीमेंट करना होता है। सो मैंने वही चीज़ें लिखी है, broken links are, broken links are hyperlinks that lead to non existent और unavailable web pages. They occur when a web page is removed, renamed और the URL structure is change. यानी हम किसी पेज की रिमूव कर देते हैं या उस पेज का नाम चेंज कर दिया या उसके यूआरएल स्ट्रक्चर को चेंज कर दिया, तभी वो Broken Links बनते हैं। तो हमें ध्यान रखना जब भी इस तरीके के काम करने हैं तो हमें इस तरह के Broken Links को नहीं रखनी है। या तो 404 पे उसे आप कर दो, या तो आप उसे पेज को जब चेंज करते हो तो वो रिडायरेक्ट का ऑप्शन लगाओ, जिससे कि आपका 404 का इशू नहीं आएंगे। Broken links can negatively impact user experience and SEO, दोनों पे फर्क पड़ता है negatively. Reasons for broken links include website migration, URL changes और एक्सटर्नल वेबसाइट्स रिमूविंग और चेंजिंग देयर कंटेंट। सो आपको ध्यान रखना है कि किसी भी तरीके का जब आप चेंज करते हो तो उसको कंसीडर करना है पुराने पेजेस को, किसको करना क्या, 404 पे डालना है या उसी पेज को रीनेम कर रहे हो तो उस पर रिडायरेक्ट लगाने पड़ेंगे आपको ओल्ड से न्यू के लिए, ताकि जब भी, क्योंकि वो चीज़ें आपकी गूगल में इंडेक्स है, कल को अगर आपको प्रॉब्लम आती है गूगल कोई यूजर्स अगर आपको उस पेज पे आता है तो डेफिनेटली आएगा, उसे नॉट जीरो फोर जीरो फोर मिलते हैं तो डेफिनेटली आपका वो वहाँ पे बाउंस रेट बढ़ने की प्रॉब्लम आ जाती है, बढ़ जाएंगे वो चीज़ें। तो उसको दूर करने के लिए आप जब भी बंदा क्लिक करे तो डायरेक्ट उसी पेज पे आए जो पेजेज आपने रीनेम किया हो या चेंज की हो या आपने 404 के लिए बनाया हो, तो आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा Broken Links के लिए। और वही चीज़ें मैंने यहाँ पे बताया 404 error pages. A 404 error page displayed when a user tries to access a web page that does not exist or cannot be found. Customizing helpful 404 error page can guide users back to your website and provide alternative navigation options. So आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है, किसे 404 करनी है और किसे 404 नहीं करनी है। तो मैं कहूँगा कि अगर आपके पास 10 पेज की साइट है तो कोई सुने तुरंत चेक हो जाएंगे, लेकिन जहाँ पे thousand of the website, ten thousand, twenty thousand, one lakh तक की पेजेज होती है, फिर उसके लिए आपको ए एच आर ई एफ या एस ई एम रस जैसे टूल्स को यूज़ करना पड़ेगा। अदरवाइज आप उस पर सक्सेस नहीं पा सकते हो। उतनी पेजेस को एनालाइज करना, उसमें से 404 कौन है, कौन सी इशूज आ रहे हैं, किस तरीके के इशूज आ रहे हैं, आप नहीं कर पाओगे। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप इसके लिए एच आर ई एफ या ए एच आर ई एफ या सेमरस आप यूज करो, इससे अच्छी मुझे कोई टूल्स नहीं लगते हैं, राइट। 301 एंड 302 URL redirection. अब यूआरएल redirection होते क्या है फ्रेंड? यूआरएल redirection इन्वॉल्व्स होते हैं forwarding one URL to the another. क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ, पहले इसको समझा पढ़ दूँ आपको। यहाँ पे a 301 redirect is a permanent redirect है। अब सोचो 301 जो है तो वो परमानेंट होते हैं। अगर मैंने एक बार रिडायरेक्ट कर दिया 301 तो वो फिर वो वापस नहीं आएंगे, वो परमानेंट रिडायरेक्ट हो गए। और सर्च इंजन को नोटिफाई करने के लिए कि अब मैं इस डोमेन को यही नाम देना चाहता हूँ और कोई नाम चेंज नहीं करना चाहता।
ये 302 रीडायरेक्ट किया होगा कि मतलब कि ये टेम्पररी है, हो सकता है कल को मेरे को चेंज करने का मन करेगा तो मैं चेंज करूँगा, तो वहाँ पे मैं 302 का redirection लगाता हूँ। आप समझो इस तरीके से 301 यानी कि आप परमानेंटली उसे रीडायरेक्ट कर रहे हो, 302 यानी कि आप उसे टेम्पररी रख रहे हो। तो कहने का मतलब इस तरीके से कि क्या कहता है कि अगर मान लो मेरा कोई ये है साइट है, सपोज कर लो S T admin plus dot com, कल को मेरे को अच्छा लगा कि नहीं मेरे को कुछ और नया डोमेन लेना है और मेरे को डोमेन इस तरीके से आ जाए डब्लू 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 डॉट सिर्फ एडमिन के नाम से, तो मैं क्या करूँगा कि नहीं ये मेरा प्लान है कि मैं एडमिन प्लस ना रखे सिर्फ एडमिन के नाम से रखूँ, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे 301 लगाऊंगा। ये मैं नहीं लगाऊंगा, ये डेवलपर को मैं बताऊंगा कि आप इस पर मेरे को 301 की इम्प्लीमेंट कर दो। जब भी कोई बंदा इस साइट पे आए डब्ल्यू डब्ल्यू एडमिन प्लस पे, वो डायरेक्ट मेरे इस साइट पे मूव कर जाए, तो मैं यहाँ पे 301 रीडायरेक्ट लगाऊंगा। इन द केस कल को लगता है कि नहीं अभी के लिए मेरे लिए यही सही है, एडमिन प्लस डॉट एडमिन कर रहा हूँ, पर पता नहीं फ्यूचर में अगर मैं चाहूँ कि नहीं वापस मुझे फिर वापस उसी डोमेन पे जाना है यानी एडमिन प्लस डॉट कॉम पे, तो मैं यहाँ पे 302 रीडायरेक्ट का लगा दूंगा ऑप्शन। सो यहाँ पे क्या होगा कि 302 रीडायरेक्ट लगाने से कल को मैं एडमिन में आ भी जाता हूँ तो उसके बाद मैं फ्यूचर में एडमिन प्लस को भी ज्वाइन कर सकता हूँ, यानी कि उसे मैं फिर से इम्प्लीमेंट कर सकता हूँ, राइट। तो गूगल को बिल्कुल बता के क्लियर चलना है कहाँ 301 लगाने हैं, कहाँ 302 लगाने हैं। ओके, अब मैं बात करता हूँ फ्रेंड्स Schema.org और structured data. अब देखो Schema.org is a collection collaborative project by major search engine to create a structured data vocabulary. It provides a straight uh, standardized format for adding additional information and context to web content. By using structured data markup, you can enhance how search engine understand and present your content in the search result. ठीक है, मैं इसके लिए आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। आप देखो मैं इसको गूगल में ले जाता हूँ structured data के बारे में, राइट। ये आ गया structured data मार्कअप है, मार्कअप लैंग्वेज जनरेटर। आप देख लो यहाँ पे सब कुछ आपको मिल जाएंगे। अगर क्या होता है, मेरी साइट है, ओके, अभी आप देखो यहाँ पे मैंने गूगल का ये मार्कअप हेल्पर ओपन कर लिया, ठीक है। एक चीज़ होती है इंडिकेट करने के लिए क्यों बनाते हैं, सबसे बड़ा क्वेश्चन है कि मार्कअप मतलब कि क्यों यूज़ करते हैं इसके लिए, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पे मैंने लिखा है structure data can be added to your website by implementing the appropriate schema.org markup within the HTML code के अंदर आते हैं। You can use JSON, LD, microdata और RFDA Formats to incorporate structured data for specific elements such as products, reviews, events और एफएक्यू मैंने मेंशन कर रखा है। फ्रेंड्स, अगर आपकी साइट की structured data मार्कअप मैं बनाता हूँ अगर, तो देखो मैं यहाँ ये वाली जो डिटेल्स हैं इसे मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ ताकि मैं इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, राइट। स्ट्रक्चर मार्कअप डेटा को जहाँ से आप क्रिएट कर सकते हो स्ट्रक्चर मार्कअप डेटा को। आपका आर्टिकल है क्या है, आपके बुक रिव्यूज है क्या है, डेटा सेट्स है, जॉब पोस्टिंग है, फिल्म्स है, इवेंट्स है, लोकल बिजनेस है, प्रोडक्ट्स है, क्या है, उसको आपको सिलेक्ट करना है। आर्टिकल है तो आर्टिकल सिलेक्ट करोगे, यूआरएल देना पड़ेगा यहाँ पे, जो भी आपको यूआरएल के लिए इम्प्लीमेंट करना है, structured data बनाना है, तो वो आप यहाँ पे यूआरएल अपना दोगे और फिर इसे स्टार्ट कर दोगे टॉगिंग। ओके, तो ये क्या करेगा, उस हिसाब से बनाएगा। अगर मेरे को देखो कोई, अगर मैं कहूँ प्रोडक्ट्स है, मेरे प्रोडक्ट्स के भी ऑप्शन थे यहाँ पे, articles, book reviews, book reviews करूँ, HTML इंडिया नहीं, चलिए ठीक है, मैं आर्टिकल्स लेके चलता हूँ और इसे मैं यहाँ पे लोड करता हूँ। Start tagging structure data. The tool will help you still structure data markup to a sample web pages. To get started, selected data type, then paste the URL or HTML source the pages that you wish to mark up below. किसके लिए आप मार्कअप बनाना चाहते हो, right. Unable to create pages क्यों कर रहा है ये, जस्ट ए मिनट, मैं किसी अनदर पेज को लेके चलता हूँ। Control C control V, start tagging. I think something issues is coming. मैं दूसरे साइट को लेकर चलता हूँ यहाँ पे, जहाँ से पहले मुझे क्रिएट करना पड़ेगा उसके लिए स्कीमा मार्कअप के लिए, विच स्कीमा मार्कअप मुझे किस तरीके का चाहिए वो आपको चूज करना पड़ेगा। एफ ए क्यू चाहिए, ठीक है, आर्टिकल चाहिए, इस तरीके का मार्कअप आप यूज कर सकते हो। Bread crumb, event, F A Q pages, how to, job posting, local business, organisation. अभी आप देख लो यहाँ पे लॉट्स ऑफ द थिंग्स आ गए जो भी आपकी यहाँ पे है मार्कअप लैंग्वेज। आर्टिकल चूज करो तो आर्टिकल कर लो। अब ये डेटा यहाँ पे आ गए। अब यहाँ पे आपको वो सब कुछ फिल करने पड़ेंगे, किस तरीके का आर्टिकल है, किस तरीके का न्यूज़ आर्टिकल है, क्या यूआरएल आपको रखना है, हेडलाइंस उसके क्या रखने हैं, इमेज है तो उसकी इमेज की यूआरएल क्या होनी चाहिए, या आप इमेज यहाँ से ऐड करना चाहते हो वो आपको ऐड करना पड़ेगा। ऑथर के बारे में आप एक पर्सन के रूप में आप चाहते हो या ऑर्गेनाइजेशन के रूप में, वो आपको चूज़ करना पड़ेगा। ऑथर का, ऑथर का यूआरएल, ऑथर नेम आपको देने पड़ेंगे, पब्लिशर, पब्लिशिंग लोगो यूआरएल अगर है तो आप दीजिए, कब पब्लिश करना चाहते हो, कब इसे मॉडिफाई, अगर आपकी पब्लिश्ड है तो उसे मॉडिफाई करना है तो वो डेटा यहाँ पे आप डालोगे और उसके बाद आप इसे क्लिक करोगे तो ये ऑटोमेटिकली ये डेटा बन जाएगा। और ये डेटा जब बन जाएगा फ्रेंड्स तो इसको आपको क्या करना है, अपने साइट के अंदर ऐड करनी है, जिससे कि वो आपकी डेटा को ये गूगल रीड कर सके। इसका बनाने का पर्पस ये होता है कि एग्जैक्ट हम डेटा बता रहे हैं कि ये जो मेरा आर्टिकल्स हैं, ये मैं चाहता हूँ इसको स्कीमा मार्कअप जनरेटर या मार्कअप में लैंग्वेज मैंने इसलिए डेवलप की ताकि गूगल को ईजिली समझ में आए कि हमें किस तरीके के कंटेंट को प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। अभी जैसे मैं आपको बताता हूँ, मैं गूगल के अंदर जाता हूँ, ओके, मैंने यहाँ पे लिखा business setup Dubai, okay. So आप देख रहे हो यहाँ पे बहुत सारे डेटा आ गए, ठीक है। अभी आप देखते हो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ बिजनेस सेटअप इन दुबई। अभी आप देखो ये जो डेटा आती है, ये आप देख रहे हो ऊपर की ओर ये वाली, ये मार्कअप डेटा यूज किया हुआ है यहाँ पे, structure data markup helper. Google आपको एक इसमें एक प्रेफरेंस देता है कि अगर आपने सही तरीके से उसकी ऑर्गेनाइज की हो डेटा को, बिल्कुल पॉइंट बाय पॉइंट आपने लिखा है, बिल्कुल वो चीज़ें जो गूगल को पसंद आ रही है, जो एक ऑडियंस को पसंद आ रही है, तो वो आपको जीरो रैंकिंग देता है। जिसको जीरो रैंकिंग करने का मतलब ये है ये काउंटे अनकाउंटेबल है और ये मतलब कि ये यहाँ पे आपको फर्स्ट में ही दिखेंगे, कुछ यहाँ पे पूरी डिटेल्स दिखेंगी और उसके बाद यहाँ पे आपकी साइट दिखेंगी। उसके बाद ये शुरू होती है वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरीके से यहाँ पे शुरू होती है। तो मेरा फ्रेंड्स कहने का पर्पस ये है कि आपको क्या ध्यान रखना है कि जब भी आपके पास इस तरीके का मार्कअप बनाने का मौका मिले या लगता है बहुत इंपॉर्टेंट पेजेज है, बहुत बड़ी आर्टिकल आपकी पाँच हज़ार वर्ड्स की आर्टिकल है या थ्री थाउजेंड वर्ड्स की आर्टिकल है या आपकी प्रोडक्ट की पेजेज है, तो आप डेफिनेटली वहाँ पे मार्कअप यूज करो। ये टूल मैं आपको वहाँ पे दे दूँगा जो ये आपको हेल्प करके बताएगा किस तरीके का मार्कअप आप वहाँ पे यूज कर सकते हो। और उसके बाद आप यहाँ से टेस्टिंग टूल भी है, यहाँ जाके आप यहाँ पे आकर गूगल की टेस्टिंग टूल में देख सकते हो कि इट्स वर्किंग और नॉट, टेस्ट कर सकते हो, कोई इशू नहीं। Go to the reach resulted, जो मार्कअप कोड आपने यूज़ किया है उस यूआरएल को यहाँ पे ऐड करनी है और उसको यहाँ पे टेस्ट करनी है। सो ये बता देगा, अगर वो सही होंगे तो डेफिनेटली वो ग्रीन टिक आएगी, यानी कि दिस वन इज़ करेक्ट. कुछ एरर आएंगे तो डेफिनेटली आपको वो चीज़ें यहाँ पे जाके फिर आप उसको सही करके फिर वहाँ पे कर सकते हो। तो ऑटोमेटेड डेटा है, आपको सिर्फ कॉपी पेस्ट ऐसे उठानी है और वहाँ कंटेंट में जाके करनी है, राइट। इसको आपको ध्यान में रखना है। Structure markup data generator testing tool के बारे में भी बता दिया कहाँ से टेस्ट करने हैं। तो मैं ये वाली जो लिंक है जहाँ पे मैं डेटा बनाऊंगा, ये वाली, ये मैं आपको यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ और ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ऐड कर दूंगा, जहाँ से आप दोनों काम कर सकते हो। तो आप क्रिएट कर सकते हो और सेकंड आप वहाँ पे टेस्टिंग टूल्स के भी ऑप्शंस हैं, वहाँ से आप अपना चेक कर सकते हो कि ये परफेक्ट है या नहीं है, राइट। तो फिर मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकली समझा रहा हूँ जिससे आपको किसी भी तरीके का कोई इशू ना हो, ठीक है। आपको मैंने दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से मैंने जनरेट किया है कंटेंट और उसी बेस पे आपको भी करनी है, ओके।
अब उसी में आती है open graph protocol. The open graph protocol enables you to control how your web pages are displayed when shared on social media platform like Facebook by including open graph tags in your HTML code. You can define the title, description and image that appear in the search media post. फिर ओपन ग्राफ प्रोटोकॉल का यूज़ करने का पर्पस ये होता है कि इन्हांस करना अपनी टेक्नोलॉजी को, आप कर सकते हो ना इन्हांस करना एज ए सर्च इंजिन के लिए, एज ए सोशल मीडिया के लिए। वर्डप्रेस की साइट है तो ये ऑटोमेटिकली जब आप करते हो ना योस्ट एसईओ को इंस्टॉल करके आप वहाँ पे यूज़ करते हो तो वो ऑटोमेटिकली क्रिएट कर देता है। मैं आपको दिखा देता हूँ वो किस तरीके का वो डेटा वहाँ पे दिखेंगे आपको। इसके कंट्रोल व्यू में जाता हूँ, ये मेरी वर्डप्रेस की साइट है और ये देखो आप यहाँ पे ऑटोमेटिक बन जाते हैं। ओजी टाइटल ये आ रहे हैं ना यहाँ पे, ये पे, और उसके बाद ये देखो ट्विटर कार्ड भी मैंने यहाँ पे बना रखी है, ये देखिए वो फेसबुक के ऊपर हो गए और ये ट्विटर कार्ड ये हो गए। अगर आपका HTML साइट है तो आप कुछ नहीं करोगे, मेरे साइट की लिंक ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई साइट लिंक लेना है और यहाँ पे आके वो डेटा को पूरी ओजी टाइटल जो भी है ना यहाँ से लेकर फेसबुक के लिए ये यहाँ तक आपको कॉपी करके यहाँ से लेना है, कॉपी कर लेना है और यहाँ पे आना है। और फिर उसके बाद अपने अकॉर्डिंग जो भी आपका डेटा है, जो भी आपने हेड मेटा टाइटल यूज़ किया, मेटा डिस्क्रिप्शन किया, एज इट इज़ वो चीज़ें यहाँ पे आप पेस्ट करो। टाइटल में टाइटल करना है, डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन करना है, राइट। और उसके बाद अगर आपको फेसबुक ट्विटर कार्ड चाहिए तो आप ट्विटर कार्ड को यहाँ से ले सकते हो और बिल्कुल यहाँ ट्विटर का जहाँ तक डेटा आ रही है वो यहाँ पे उठाओ और इसे कंट्रोल सी करो और ये कंट्रोल भी कर दो। तो ये डेटा आप HTML में भी यूज़ कर सकते हो, जिससे कि आपका जो सोशल मीडिया का एक जो आती है ना data integration with the social media factor, जैसे फेसबुक, ट्विटर, इस तरीके से, तो आप इनको यूज़ करके उसका बेनिफिट्स ले सकते हो। और ये हमेशा यूज़ करना चाहिए। किसी भी पेज के लिए आप बनाओ तो डेफिनेटली इनको कॉपी करके पेस्ट करो। HTML में तो आप कॉपी पेस्ट कर लो, बिकॉज द वर्डप्रेस साइट है तो वर्डप्रेस में ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाती है, राइट। उसके लिए आपको योस्ट SEO जो प्लगइन्स मैंने बताया SEO की, वो यूज़ करनी है, जिससे ये डेटा आपके पास आ जाएंगे। जब भी आप मेटा टाइटल, मेटा डिस्क्रिप्शन लगाओगे ये ऑटोमेटिकली क्रिएट हो जाएंगे। ओके, तो इसको ध्यान रखना है। और इसका बेनिफिट्स आपको पता ही है कि मैंने जो यहाँ पे लिखा है ट्विटर कार्ड के बारे में, सेम द थिंग्स ये फेसबुक के लिए हो गए, open F A C E Facebook के लिए हो गए, और ये ट्विटर कार्ड हो गए ट्विटर के लिए, फॉर द ट्विटर। तो लोग ये आज के डेट में यही यूज़ करते हैं बिकॉज मेन सोशल सिग्नल देती है जो उस पर आपको बेटर रिजल्ट्स मिलते हैं। ओके, तो आप समझ गए ये कैसे यूज़ करना है, ये मैंने आपको लाइव भी बता दिया कैसे, कैसे लेने डेटा, ठीक है। वो डेटा आप मेरे साइट पे जाके वहाँ से भी ले सकते हो, जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ओके, या किसी भी और भी अनदर वेबसाइट से आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो।
अब फ्रेंड बात करते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट, अगर मान लो कि आपकी साइट आपने बना ली, मैं मोबाइल पे ओपन कर रहा हूँ, मोबाइल पे साइट ओपन ही नहीं हो रही है, तो क्या फ़ायदा हुआ? आप क्या करोगे, स्किप कर जाओ। किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि वो इतना लंबा टाइम लगाए कि साइट ओपन होंगे तो खुलेगी तो मैं उसके सर्विसेज चेक करूँगा या प्रोडक्ट्स करूँगा। उसके लिए फ्रेंड्स सबसे बड़ा टेक्निकल इश्यूज यहीं पे आती है। टेक्निकल इश्यूज में सबसे बड़ा जो चैप्टर है वो होती है स्पीड की। लोग साइट प्रोडक्ट की बना लेते हैं, वो साइट ऑप्टिमाइज़ नहीं होती है, वो प्रोडक्ट ऑप्टिमाइज़ नहीं होती है, साइट ओपन होने में टाइम लगते हैं। तो इनको दूर करना है, इन चीज़ों की मतलब कि आपको समझना पड़ेगा। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, आपको आनी है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आप समझ लो, यहाँ पे आप बिल्कुल समझने की कोशिश करो। आपको लिखना गूगल पेज स्पीड, ये देखिए आपको सिंपल से लिखना गूगल पेज स्पीड, और इसकी जो पहले लिंक है क्लिक करें। जैसे ही आप लिंक क्लिक करोगे, मैं अपने किसी भी साइट को ओपन करता हूँ, मैं अपना साइट को लेता हूँ एडवेंट प्लस डॉट कॉम, मैं यहाँ पे आऊँगा, ये करूँगा और एनालाइज करूँगा। तो ये चेक करना बहुत ज़रूरी है कि साइट तो बन गई है, पता चला मेरे पास लीड्स नहीं आ रहे, तो लीड्स नहीं आने के तो बहुत सारे प्रॉब्लम कि रैंकिंग नहीं है, ऑप्टिमाइज कंटेंट नहीं है, या मेरा लिंकिंग स्ट्रैटेजी सही नहीं है, रिजल्ट्स नहीं आ रहे हैं। हो सकता हो सब कुछ आ रहे हो, आपकी साइट ही नहीं चल रही है उस तरीके से, तो आपको रिजल्ट्स कहाँ से मिलेंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि सबसे इम्पोर्टेंट कि आपकी साइट सही होनी चाहिए। जैसे मेरी जो मोबाइल की स्पीड है वो 72 है, कह सकते हैं सही। आप देखो मेरा 92 SEO की स्कोर है, इसको ठीक है। जब मैं साइट और तरीके से करूँगा, तरीके से ऑप्टिमाइज तो आएंगे। अभी अभी तो बहुत सारे वर्क चल रहे हैं इस पर। अभी आप डेस्कटॉप के देखो 98, 90 है पूरी परफॉर्म, ओवरऑल परफॉर्मेंस, तो इसको हम कह सकते हैं कि गुड है। 90 प्लस गुड होते हैं, 72 है, इसको थोड़ा सा और इम्प्रूवमेंट हो जाए कि मोबाइल में भी मेरा ये साइट HTML बनाया तो डेफिनेटली यूज हो। इसके लिए आपको क्या क्या ध्यान रखते हैं, देखिए लॉट्स ऑफ द थिंग्स. मैं अगर SEO पर्पज से कहूँ कि आपको ध्यान रखना है क्या क्या, तो first content full paint, L C U content full यानी लार्जेस्ट कंटेंट फुल पेंट। देखिए अब इसको मैं बताने लगूंगा तो लॉट्स ऑफ द थिंग्स यहाँ पे आ रहे हैं। फिर मैं आपको इतना बताऊंगा कि आपको स्पीड पे कंट्रोल करनी है। स्पीड पे कंट्रोल आपने करोगे, आपको गाइडलाइंस बताने पड़ेंगे डेवलपर्स को, आपको गाइडलाइंस बता समझने पड़ेंगे कि क्या गाइडलाइंस हैं वो गूगल ने बताए हैं, और आपको किस तरीके से उस साइट को ऑप्टिमाइज़ करना है, किस तरीके से आपकी इमेज होनी चाहिए, किस तरीके से आपकी साइट की CSS ऑप्टिमाइज होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स कि वर्डप्रेस में तो बहुत सारे प्लगइन्स अवेलेबल हैं, आप प्लगइन्स बाई करोगे और यूज़ कर लोगे तो कुछ स्पीड तो सही हो जाते हैं। लेकिन जब केस आती है HTML साइट की, जहाँ पे हज़ारों पेजेस HTML बने, तब क्या करोगे?
फिर इसी के लिए मैं आपको जो मेरी जो पिछली वीडियो जो बनाई थी ऑन पेज में, उसमें मैंने सब कुछ आपको बताया था कि पेज को किस तरीके से सर्च फ्रेंडली बनाना है, ऑप्टिमाइज इमेजेस कैसे यूज़ करनी है, इमेज का नाम क्या होना चाहिए, उसके बाद किस तरीके से ऑप्टिमाइज करोगे इमेजेज, आपको बताने पड़ेंगे डिजाइनर को जो डिजाइन करते हैं साइट कि भाई जो मेरा बैनर है वो बिल्कुल ऑप्टिमाइज होना चाहिए, वेल ऑप्टिमाइज लाइट होना चाहिए, जिससे कि बिल्कुल कॉन्ट्रास्ट कम नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल विजिबिलिटी सही होनी चाहिए कि लोगों को पता चले कि हाँ कुछ अच्छी साइट बन के आई है। सो, मेरा कॉन्सर्न क्या है, साइट को फास्ट ओपन करना, और इसके पीछे जितने भी रूल्स लिखे गए हैं वो सब आपको समझने पड़ेंगे। फ्रेंड मैं आपको बताता हूँ कि इतने चीज़ें मैं यहाँ पे उतना बता तो नहीं पाऊँगा, क्योंकि अगर मैं एक एक पॉइंट्स पे चलूँगा तो काफ़ी लंबी ये चीज़ चलती जाएगी। जैसे लेकिन हाँ कुछ कॉमन पॉइंट्स हैं, जैसे मैं जावा स्क्रिप्ट यूज करते हैं हम लोग, कैस्केडिंग स्टाइल शीट्स यूज करते हैं, इमेजेस यूज करते हैं, इन सबको अगर आप कंट्रोल कर लोगे ना तो आपकी स्पीड मैक्सिमम ऊपर हो जाएगी, सेवेंटी प्लस हो जाएगी, डेस्कटॉप की हो जाएगी आपकी नाइन्टी प्लस, और ये चीज़ हो जाएगी इमेज की सी एस एस की, जब आप ऑप्टिमाइज कर लोगे तो वो चीज़ें हो जाएगी आपकी सेवेंटी प्लस। आप डिजाइनर को आप कह सकते हो भाई मेरी स्पीड कौन ये साइट की सही होनी चाहिए, सब साइट ही ओपन होंगे तो बिजनेस नहीं आएंगे। तो आपको हर प्रोस्पेक्ट पे काम करना है, ऑन पेज ऑफ पेज, आपकी टेक्निकल, सबको कॉन्सेंट्रेट करते हुए तभी आपको बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे। तो आपको समझना ज़रूरी है कि यहाँ देखिए जैसे मुझे ये कह रहा है कि रिड्यूस्ड अनयूज्ड जावास्क्रिप्ट, जो जब यूज ही नहीं हो रहा है तो उसे यूज़ क्यों कर रहे हो। हो सकता है मेरे कुछ जावास्क्रिप्ट के जो कोड लिखी गई हो उसे यूज़ नहीं कर रहे हैं, या मैंने उसे ब्लॉग या कमेंट्स टाइप में लगा रखा है तो उसको रिमूव कर दूंगा तो वो स्पीड बचेगी। Server images next gen format, serve image, मतलब कि कहने का मतलब ये कि इमेजेस की जो साइज है वो ऑप्टिमाइज नहीं होगी, उसको बेटर करूँगा, हो सकता है स्पीड कम करते करते साइट की मेरी स्पीड बढ़ जाए, right. Property size images, element render blocking resources, so lots of the things हैं जो हमें कंट्रोल करने पड़े। ये देखो मैंने सी एस एस की बात कर रहे थे, जावा स्क्रिप्ट की बात कर रहे थे, तो आपको डेवलपर को बताने पड़ेंगे भाई इसको ऑप्टिमाइज करो जिससे मेरी साइट की स्पीड सही हो। थर्ड पार्टी कोड है उसको उस तरीके से करने हैं, तो ये हमारा काम नहीं है, this one is not work, but हमें समझना है कि हमें इन चीज़ों को भी कंट्रोल करना है, उनको डेवलपर को गाइडलाइंस जनरेट करना है, बताना है कि भाई मेरे को हर चीज़ चाहिए, डिजाइनर को उसके अकॉर्डिंग बतानी है कि मेरी इमेज स्मूथली वर्क होने चाहिए, लोड स्पीड कम होनी चाहिए, कि फास्ट लोडिंग होनी चाहिए, जावा स्क्रिप्ट ऑप्टिमाइज होनी चाहिए, सी एस एस ऑप्टिमाइज होने चाहिए। क्या हो रहा है कि जैसे जैसे कंपटीशन बढ़े ना, गूगल के टर्म कंडीशन उतनी ज़्यादा आती जाएंगी। पहले ये सब चीज़ें नहीं होती, स्पीड मायने नहीं रखता था, स्पीड मायने कब रखने लगी, जब चीज़ें मोबाइल पे आ गई। तो फ्रेंड हमें ये कहने का मतलब है कि साइट अगर फास्ट ओपन होगी तो रिजल्ट्स आपको बेटर मिलेंगे। तो आपको सबसे ज़्यादा कंट्रोल कहाँ पे करनी है, पेज स्पीड पे। सो मैंने यहाँ पे देखिए कुछ कुछ टूल्स भी मैंने बताए हैं। You can check your website speed using various online tools such as Google page speed जो मैंने यूज़ करके दिखाया है, Another tools are the GTmetrix, Pingdom. These tools analyze your website performance, provide insights and suggest optimization to improve page loading speed. अगर आपको पता नहीं चल रहा है तो आप काम कर सकते हो कि आप ये पूरी डेटा को कॉपी करके ना डिजाइनर डेवलपर को दे दो कि भाई मेरे को ये चीज़ें चाहिए इम्प्रूवमेंट, बस मेरे को ये चीज़ें चाहिए, ये डेटा जो 72 आ रही है ना ये मुझे ग्रीन में चाहिए। जिस तरीके से मेरा डेस्कटॉप में आ रहा है, डेस्कटॉप अगर मोबाइल को हम कंट्रोल कर लें 90 तो डेस्कटॉप ऑटोमेटिक 98 पे आ जाएगी। तो हमें इसको कंट्रोल करना पड़ेगा। एक तो मेरी ये साइट हो गई, मैं अपनी दूसरी साइट की भी स्पीड देख लूँ कि कैसी चल रही है। काफ़ी दिनों से मैंने चेक की नहीं है स्पीड। हेल्थियंस डॉट कॉम, इसको एनालाइज करते हैं। तब तक के लिए मैं अपने कंटेंट पर आ जाऊँ। अब मैंने यहाँ पे ना वो चीज़ें भी मतलब बताई है कि how to decrease page loading time, मैंने पॉइंट बाय पॉइंट मेंशन किया friend. Decrease page loading time, consider the following optimization, compress and optimize images. मैंने बताया था ना कंप्रेस और ऑप्टिमाइज इमेजेस, क्लैरिटी सही होनी चाहिए बट इमेज की साइज जितनी कम होगी उतना बेटर होगा। Minify cascading style sheet C S S जो आप डिजाइन में यूज करते हो, जावास्क्रिप्ट फाइल जो अननेसेसरी है उसको रिड्यूस करने, कम करने हैं। Enable browser caching to store static files locally or users devices, मतलब कि आपको इनेबल रखने, मतलब कैसे, मतलब कि आपका जो क्या होता है गूगल भी कंसीडर कब करता है, जब आपकी उसकी जो Robots है आपके साइट पे आती है तो वो कुछ चेक करता है A to Z, on page, technical, everything, सब कुछ परफेक्ट हो तो इंडेक्स फास्ट होगी, पेज ये अपने आप फास्ट ओपन हो रहे हैं तो इंडेक्स हो जाएगी ऑटोमेटिकली। तो इसी चीज़ों को यहाँ पे करा है कि आपको ये चीज़ों को भी इनेबल रखने हैं। Use a content delivery network to distribute your content across multiple servers globally. Friend क्या होता है कि होस्टिंग आपने ले रखी है, आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट की साइट है जहाँ पे पच्चीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख, फाइव लाख, जैसे अमेजोन है, फेसबुक है, ये इन्होंने अपना सी डी एन बाई कर रखा है, जिसको हम लोग कहते हैं कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, जहाँ पे हम सारी इमेजेस को पुश कर देते हैं कि भाई मेरी इमेज वहाँ से हो जिससे मेरे साइट पे जो होस्टिंग है मेरी वहाँ पे लोड कम हो, जिससे कि मेरे को इमेज में भी मेरी जो जब कोई यूजर्स आता है और वो अगर इमेज ही नहीं आ रहे हैं तो क्या प्रोडक्ट बाई करेगा। तो सब कुछ हमें फास्ट स्पीड में करनी है। तो इसके लिए हम सी डी एन यूज़ करते हैं, मल्टी मतलब कि एक्सटर्नल जो होस्टिंग की बात करते हैं ना वो सी डी एन होती है। तो हमने उसको बाई कर लिया और वो अपनी सारी इमेजेस को वहाँ पे पुश कर दी और वहाँ से अपने इमेजेस को बोल रहे हैं कि भैया तुम आओ यहाँ पे और मेरे साइट ऑप्टिमाइज भी है और मेरा इमेजेस भी सही चल रही है, तो डेफिनेटली मेरे साइट पे फ़र्क पड़ेगा ही पड़ेगा। Reduce the number of the H T T P request by combining और एलिमिनेटिंग अननेसेसरी फाइल। जितने भी अननेसेसरी थिंग्स हैं, फाइल आपने पचास फाइल, सौ, five, five thousand, ten thousand file जो यूज ही नहीं है, आपने क्यों सर्वर पे लोड ले रखा है, सर्वर से वो रिमूव कर दो। जब यूज ही नहीं है, फ्यूचर में यूज करोगे उसे रख लो, जो नहीं यूज़ करनी है लाइफ टाइम उसे वहाँ से रिमूव कर दो, जिससे कि आपकी वो चीज़ों की भी इशूज़ ख़त्म हो जाएंगी, राइट। तो फ्रेंड्स जब मैं आता हूँ यहाँ पे देखता हूँ स्पीड अभी ये चेक कर रहे हैं क्या। अभी आप देख रहे हो मेरी हेल्थ डॉट कॉम की वर्डप्रेस की साइट है और यहाँ पे 94 की स्पीड है जो बेटर मानी जाती है। ओके, एंटर डेस्कटॉप 94। तो आप देख लो 94 94, मेरे लिए कोई इशू नहीं है, साइट परफेक्ट चल रही है, किसी भी तरीके का नहीं है। थोड़े मोड़े इशू सब साइटों में होती है, एक दो परसेंट तो सब में होती है, पूरा हंड्रेड परसेंट तो कुछ नहीं होता है। बट इसको देखिए मैंने ऑप्टिमाइज़ कर रखा है, सब कुछ यहाँ पे बना के रखा है, इमेजेज ऑप्टिमाइज़ करता हूँ। तो आपको भी यही काम करनी है। ग्रीन सिग्नल मिल गई, इसका मतलब कि आपकी साइट वहाँ पे परफेक्ट चल रही है, आपको किसी भी तरीके का कोई इशू नहीं है। तो आपको ये कंसीडर करना पड़ेगा, पेज स्पीड जो है एक क्रूशियल फैक्टर है जो आपके साइट को optimize, better optimize, better performance, better results के लिए अवेलेबिलिटी देता है। तो आपको इनको कंसीडर करना है, राइट। और उसी टर्म से मैंने यहाँ पे वेबसाइट एक्सेसिबिलिटी की बात की है, ensuring that your website can be used and accessible by people with disabilities. Consider implementing accessibility features such as alt text, images, keyword navigation, clear handing, heading structure and appropriate color contrast. कहने का मतलब एक प्रोफेशनल लुक का बात ही अलग होती है। मैं सिंपल सा एक ब्लॉग स्पॉट जैसी साइट बना दूँ तो कितने यूजर्स आ पाएंगे, आप खुद सोचो। तो साइट में मैंने कंटेंट तो डाल दी है, बट यूजर्स कितना पढ़ेंगे, थोड़े थोड़े पॉइंट पढ़ेंगे वो। अच्छा, इसी मैजिक के with the magic of the SEO Admin Plus के बूस्ट योर सेल्स सब लोग करते हैं। Why Admin Plus qualifies as top notch digital marketing करना है, इट्स ओके। डिजिटल मार्केटिंग में क्या सर्विसेज दे रहे हैं, how do how does SEO work कैसे करते हैं, ठीक है। SEO in 2023 in different and challenging, क्या क्या हमें फेस करना 2023 में इन द फ्यूचर, वो मेंशन किया। तो अब मैंने कंटेंट तो डाल दिया, बट इसकी ब्यूटीफाई देना विथ इमेजेज, कुछ इस तरीके से एंकरिंग, कुछ इस तरीके से परफेक्ट है, तब जाके साइट परफेक्ट मायने में यूजर्स स्टे करेगा। और जितने टाइम आपके यूजर्स आपके साइट पे स्टे करेंगे, आपकी रैंक उतनी अच्छी होगी। 50 यूजर डेली आ रहे हैं आपके साइट पे और डेफिनेटली 2 मिनट 3 मिनट भी लगाते हैं ना, तो आपकी रैंक आएगी, बिल्कुल आएगी, परफेक्ट आएगी। अब चलते हैं फ्रेंड्स क्रॉलिंग एंड इंडेक्सिंग की बात करते हैं। फ्रेंड क्रॉलिंग एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अब ये फैक्टर क्यों आती है इंडेक्सिंग क्रॉलिंग? बहुत लोग कहते हैं क्रॉलिंग नहीं हो रही है, इंडेक्सिंग नहीं होती है साइट मेरी। भाई कैसे होगी, आपकी इमेज सही नहीं है, आपने ऑप्टिमाइज नहीं कर रखा है। जो मैंने अभी डिस्कस किया प्रीवियसली Sitemap के बारे में, Robots.txt के बारे में, आपने कोई चीज़ की नहीं है, आपने साइट बना के छोड़ रखा है, तो आप कह रहे हो कि इंडेक्स नहीं हो रही है। तो भाई आपने क्या वो सब चीज़ें चेक की जो गूगल की गाइडलाइंस कहती है? इमेजेस आपकी सही है, कंटेंट आपकी सही है, इमेजेस परफेक्ट है, बैनर परफेक्ट है, आपके कंटेंट कैसे हैं, आपकी स्पीड कैसी है साइट की, क्या आपने बिल्कुल स्पीड परफेक्ट है, तो अब क्यों नहीं हो रही है?
तब समझ में आती है कंडीशन। नहीं होंगे, डेफिनेटली होंगे। आपको अपने जो मैंने आपको जो यहाँ पे वीडियो में बता रहा हूँ, पूरी जो मैं यहाँ पे टेक्निकल गाइडलाइंस दे रहा हूँ, इसको ध्यान में रखते हुए आपको इनको फॉलो करना पड़ेगा। टेक्निकल गाइडलाइंस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको समझना पड़ेगा। और इस बार के जो टेक्निकल गाइडलाइंस मैं आज गूगल वेब मास्टर के भी यहाँ पे डिस्कस करूँगा अभी, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना कि इंडेक्सिंग ना होना होना वो परफेक्ट है। आपकी साइट अगर आपकी परफेक्ट है तो इंडेक्स होने ही होने हैं तीन चार दिनों में। आप डेली अपडेट करते हो कंटेंट तो हर दिन अपडेट होंगे, टाइम लगते हैं कोई भी चीज़ों को। ऐसा नहीं कि आपने महीने भर काम किया सो रिजल्ट आ गए, नहीं, छः महीने लगते हैं, आठ महीने, दस महीने, तब जाके search engine optimization की रिजल्ट्स आती हैं। आपको मेहनत करती रहनी है, आपको हर चीज़ हंड्रेड परसेंट रखनी है और तब जाके आपको यहाँ पे रिजल्ट्स मिलेगा। कंटेंट अपडेट करने हैं, ब्लॉग्स अपडेट करने हैं, नई नई चीज़ें यहाँ पे इम्प्लीमेंट करनी है, लिखनी है यूजर्स के लिए, कस्टमर को बताना है कि आपके पास और भी क्या मटेरियल है आज की डेट में, क्या पिछले बार आपने कराया था और आपने इस बार इम्प्लीमेंट नहीं की, तो एवरीथिंग चाहिए ना सब कुछ, वो चीज़ें आपको यहाँ पे करने पड़ेंगे। कैसे का मतलब क्या होता है फ्रेंड कि जैसे मेरी ये पेज है, क्या ये इंडेक्स है या नहीं गूगल के अंदर, इसको कैसे चेक करेंगे? मैं यहाँ पे लिखूंगा सी ए सी एच ई कैसे, और उसके बाद कॉलन लगाना है और उसके बाद अपनी यू आर एल दे देनी है और ये देखूंगा कि इंडेक्स है या नहीं। तो आप देखो यही इसने आठ जुलाई को इंडेक्स किया था, तो मेरी इंडेक्सिंग हो रखी है, ठीक है। आठ के बाद आज हो गए कितने, ट्वेंटी फर्स्ट, तो मतलब ट्वेंटी फर्स्ट तक अभी तक इंडेक्स नहीं हुई है। क्यों नहीं हुई, इसके पीछे रीजन फिर मैंने अपडेट ही नहीं किया, सीधी सी बात है, मैंने अपडेट किया ही नहीं उसके बाद, इसीलिए वो चीज़ें आई नहीं है। जैसे अपडेट करूँगा कंटेंट, अपने आप ही वो चीज़ें इंडेक्स होने लगी। इसलिए तो मैंने Sitemap नहीं बनाए थे, वो मैंने आपको Sitemap दिखाने के लिए कैसे इंप्लीमेंट करते हो मैंने ऐड तो कर दी है, Robots.txt ऐड कर दिए है, लेकिन मेरे को सबसे ज़्यादा इम्प्लीमेंट तब करना चाहिए जब हम पूरी साइट का स्ट्रक्चर सही कर लें, कंटेंट लगे कर ले सही, हमारा स्पीड सही हो, सारे टेक्निकल इशूज रिजॉल्व हो, किसी भी तरीके का 404 इशूज़ ना हो, हर एरर्स फिक्स हो, तो डेफिनेटली वो चीज़ें होती है। फ्रेंड एक टूल आपको मैं और बताता हूँ ऑन पेज की जो technical इशू की होती है ना, स्क्रीमिंग फ्रॉग, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। ये थोड़ा सा चीप भी पड़ती है और ये सही है, S C R E A M I N G F R O G, screaming frog, ये आ गया ना, स्पाइडर है ना, ये वेबसाइट क्रॉलर, तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छी टूल है ऑन पेज के लिए और टेक्निकल इश्यूज़ के लिए। तो ये पेड भी है, पेड अवेलेबल लेंगे ज़्यादा अच्छी है, दस पेज के लिए कोई इशू नहीं है, बट अगर multiple pages of the site है उस उनके लिए आपको स्क्रीमिंग फ्रॉग को यूज़ करना पड़ेगा, कोई ना कोई टूल तो लेना पड़ेगा आपको ऑडिटिंग के लिए, ये मस्ट है। तो इंडेक्सिंग और क्रॉलिंग का मतलब ये हो गया कि एक तो ये ऐसे आप चेक कर सकते हो, या गूगल में आते हो तो यहाँ पे मैंने अपना डोमेन नेम लिखा है एडवेन प्लस डॉट कॉम, तो ये चीज़ आप देखो है ना, ये एडवेन प्लस की आ रही है, उसकी ब्लॉग की आ रही है लिंक, अबाउट अस आ रहे हैं, ये सोशल मीडिया की पेज आ रही है, तो मतलब कि जितने पेजेस बने वो उस तरीके से इंडेक्स होती है।
तो मतलब कि आपकी साइट इंडेक्स या नहीं, कैसे आप चेक करोगे, यही, यही है। अपना डोमेन आपको गूगल के अंदर देनी है और ये चीज़ें आ जाती हैं, राइट। देख लो आप, इस तरीके से आपको इम्प्लीमेंट करनी है। वेबसाइट स्पीड आपको पता चल गया जो आपको मैंने बताया था। वेबसाइट स्पीड ऑप्टिमाइज और website speed and performance to provide a better user experience and improve SEO. Includes क्या क्या इसमें होते हैं, images, minifying code, reduce server response. आपको समझना है एक एसईओ के लिए क्या गाइडलाइंस होती है कि आपको, आप समझोगे नहीं तो आप गाइड नहीं कर सकते टीम को, आप गाइड नहीं कर सकते डेवलपर को, डिजाइनर को। तो आपको सब कुछ पता होना चाहिए कि आपको आपकी साइट की स्ट्रक्चर क्या है, किस तरीके की साइट है, दस पेजेस साइट है या हंड्रेड पेजेस साइट है या वन थाउजेंड या वन लाख पेजेस, उस हिसाब से आपको हर इम्प्लीमेंटेशन करने पड़ेंगे। ओके, उसके आपको आइडिया होना चाहिए। रेस्ट ऑफ द वर्क आप डेवलपर से कराने हैं, जो डिजाइनर पार्ट है वो डिजाइन के पार्ट है वो डिजाइनर से कराने हैं, ताकि आपकी साइट स्मूथली वर्क हो रहे। Reduce server response time, leveraging browser caching and utilizing a content delivery network. बड़े साइट के लिए फ्रेंड सीडीएन लेना जरूरी होता है। मोबाइल फ्रेंडनेस कहने का मतलब कि आपकी साइट मोबाइल ऑप्टिमाइज है या नहीं है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। बहुत सारी साइट होती हैं जहाँ पे आप चेक कर सकते हो, इसलिए आपको बोलना पड़ेगा जब आप साइट डेवलप कराते हो भाई मेरी साइट ना रिस्पॉन्सिव होनी चाहिए। तो जैसे मैं यहाँ पे लिखूँगा check responsive website in all device, ये देखो आ रहे हैं ना यहाँ पे, आपको आने है यहाँ पे ब्राउजर स्टैक्स क्लिक करिए, यहाँ पे जो आपका साइट की यूआरएल है वो यहाँ पे आप डालो, आ, आप टेस्ट कर सकते हो। ये देखो इस तरीके से आनी चाहिए आपकी इमेज पे। इसने फ्री ट्रायल, ये देखिए आ गया ना। तो मैं अपना यहाँ पे क्या करता हूँ, अपने साइट की लिंक डालता हूँ, सॉरी स्क्रीमिंग फ्रॉग, एक सेकेंड, कंट्रोल सी किया और यहाँ पे कंट्रोल पी चेक। तो आप यहाँ पे रिस्पॉन्सिव चेक कर सकते हो कि ये चीज़ है, ये साइन इन मांग रहा है। मैं देखता हूँ कोई ऐसे टूल जो मतलब कि डायरेक्ट हमें ये दिखा दे, रिस्पॉन्सिव वेब डिजाइन चेक कर। लॉट्स ऑफ टूल्स अवेलेबल है फ्रेंड्स, किसी भी टूल्स को आप टेक कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। Enter your the U R L here, go. So आप यहाँ पे रिस्पॉन्सिव चेक कर लोगे कि सब कुछ सही चल रहा है या नहीं। ये डेस्कटॉप की होंगी, राइट। ये देखो यहाँ पे आ रहे हैं ना आपके सारा कुछ हंड्रेड इंटू सेवन हंड्रेड। ये देखिए डेस्कटॉप ये हो गया, इस पर क्लिक करो आप, आप देख सकते हो को भी जो भी मॉडल्स हैं किंडल में चल रही है इस तरीके से। ये हो गई मोबाइल चल रही है या नहीं, आप यहाँ पे क्लिक करके चेक कर सकते हो किस तरीके से साइट आ रही है नहीं आ रही है। आ रही है ना, ये सारे देखिए मेरे कंटेंट पूरे आ गए हैं, ये देखिए। सो ऑप्टिमाइज होनी चाहिए, रिस्पॉन्सिव होनी चाहिए। रिस्पॉन्सिव होगी तो आपकी मोबाइल में चलेंगी परफेक्ट, अगर रिस्पॉन्सिव साइट नहीं बनेगी तो प्रॉब्लम आएगी, वो प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ती है, तो उसको आपको ध्यान में रखना चाहिए। क्योंकि मेरी साइट अभी डेवलपमेंट फेज में है इसलिए दिख रहा है। मैं अपनी दूसरी साइट देखता हूँ, हेल्थियंस डॉट कॉम, H E A L T H Y I A N S I A N S dot com. ये देखिए, ये पूरी पूरी ऑप्टिमाइज है, तो यहाँ पे तरीके से आ रही है, फुली रेस्पॉन्सिव है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरी बिल्कुल फुली रेस्पॉन्सिव है, जिसका मुझे बेनिफिट मिल रहा है। सो आपको ये सब ध्यान में रखना पड़ेगा। अगर आप ध्यान में नहीं रखोगे तो आपको बेटर रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। फिर रिस्पॉन्सिव होना बहुत ही आज की डेट में इंपॉर्टेंट है। Maximum 99% users coming from the mobile, mobile से आते हैं बिजनेस। लोगों के पास मोबाइल है, आप चल रहे हो मेट्रो में, आप चल रहे हो रोड पे, आप चल रहे हो ड्राइव कर रहे हो कार, आप कहीं बैठे हो, डेफिनेटली आप अपने मोबाइल को यूज़ करोगे। डेस्कटॉप तो बहुत कम लोग आज की डेट में यूज़ करते हैं, राइट। तो आपको इन सब चीज़ों को ऑप्टिमाइज़ करना पड़ेगा। मोबाइल फ्रेंडनेस बहुत ज़रूरी है। यू आर एल स्ट्रक्चर के बारे में फ्रेंड मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था। आपकी जो पेज बनाते हो वो बिल्कुल यूज़र फ्रेंडली और सर्च फ्रेंडली होनी चाहिए। जैसे Admin plus dot com slash services slash S E O Patna, जैसे मैंने बना रखा, कोई भी पेज है, सोशल मीडिया के बनाऊंगा तो सोशल मीडिया मार्केटिंग बना लो या सोशल मीडिया बना लो, उसके बीच हाइफन लगा दो। तो आपने देखा होगा कि मेरी जो साइट है, मैंने बिल्कुल देखो यहाँ पे S E O paper social media market और सोशल मीडिया मार्केटिंग रखा है नाम, कंटेंट मार्केटिंग है तो कंटेंट मार्केटिंग। तो ये होते हैं कि सर्च फ्रेंडली, यानी कि मेरा पेज इंडिकेट कर रहा है कि ये पेज मेरी कंटेंट मार्केटिंग से रिलेटेड सर्विस के लिए है। सो अभी मैंने कंटेंट अपडेट नहीं किया, लॉट्स ऑफ थिंग्स अभी अपडेट करने फ्रेंड्स। अभी साइट अभी टेन परसेंट है, नाइन्टी परसेंट मुझे इंप्रूव करनी है। It will be take time, मुझे टाइम लगेंगे, बट इसे सही करने पड़ेंगे, राइट। तो आपको फाइल नेम बिल्कुल सही रखनी है, किसी भी तरीके का इसमें कोई गुंजाइश नहीं होती है। प्रोडक्ट बेस्ड में क्या होता है, क्वेरी स्ट्रिंग पास हो जाती है, उसको ध्यान में रखना, उसको कहना है कि भाई मेरे को बिल्कुल सर्च फ्रेंडली जैसे मैंने अपने सर्विसेज के लिए यूज किया है ऐसे ही चाहिए। तो ये आती है कोडिंग वाले जो डेवलपर होते हैं उनको बताना पड़ेगा कि मेरे को ऐसे ही चाहिए। अब मेरे को भैया प्रोडक्ट है, कोई मैं शैम्पू बेच रहा हूँ, राइट, तो मेरे भाई मान लो कि क्लिनिक प्लस है, तो मेरे भाई मैं कहूँगा कि मेरे को ऐसी चाहिए, clinic plus S H A M P double O. अब HTML लगे ना लगे, वर्डप्रेस लगानी लगाओ, जो लगानी, मेरे को ये स्ट्रक्चर चाहिए। तो प्रोडक्ट साइट में आपको इस तरीके से इम्प्लीमेंट करने पड़ेंगे। इंटरनल लिंकिंग के बारे में आपको बता रखा था फ्रेंड्स, क्या होते हैं इंटरनल लिंकिंग। इंटरनल लिंकिंग का मतलब होता है कि जो पेजेज एक दूसरे से अटैच होते हैं। जो मैंने आपको पिछले वीडियो में भी इसके बारे में बताया था कि involves in linking to other pages within your website, create a logical और hierarchical linking structure to guide users and search engines through your website. आपको इंटरनल लिंक करने ही पड़ेंगे। अभी क्या है कि मेरी साइट में बहुत सारी चीज़ें नहीं है जो चीज़ मैं कर नहीं सकता, लेकिन जैसे जैसे पेज बनेंगे, मैं जब स्ट्रक्चर बनाऊंगा ना search engine optimization के, तो इसमें 25 तरह के टाइप्स ऑफ आ जाएंगे, लिंक बिल्डिंग आ जाएंगे, कीवर्ड रिसर्च आएंगे, इंटरनल लिंकिंग, एक्सटर्नल लिंकिंग के सारे को जब कनेक्ट करूँगा तो वो सारे इंटरनल लिंकिंग एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएंगे। जब मान लो कि कोई बंदा मेरे पेज पे आता है एसईओ की, वो सर्विसेज देखता है, उसे यहाँ पे अगर मिल गया कि अरे इस पेज में जाके देखता हूँ ऑन पेज में और भी उन्होंने क्या क्या बताया, मैंने यहाँ पे कोई लिंक डाला होगा, यहाँ पे क्लिक किया, बस सीधा ऑन पेज ही चला गया, तो वहाँ की पूरी स्ट्रैटेजी देख सकता हूँ कि ऑन पेज में किस तरीके से इम्प्लीमेंट करते हैं। ओके, तो आपको ये सब चीज़ों को ध्यान में रखना है, एवरी एस्पेक्ट से आपको कोई चीज़ ऐसी मिस नहीं कर देनी है कि जिससे आपको रिजल्ट्स आए नहीं। और ये सब आप पहले स्ट्रक्चर बना लो साइट की कि आपको करना क्या है, विजन क्या है, और फिर उसके बाद इम्प्लीमेंट करेंगे तो आपको बेटर रिजल्ट्स मिलेगा। Schema मार्कअप के बारे में बता दिया फ्रेंड, structured data जो आप करते हो HTML कोड के अंदर। और ये फ्रेंड आप याद रखना, जब भी आप इस तरह की Schema बनाओगे, ठीक है, मैं चूँकि डेवलपर नहीं हूँ, Schema मार्कअप आप बनाते हो तो एक तो टूल मैंने आपको बताया है, दूसरी चीज़ आप क्या कर सकते हो कि डेवलप करा सकते हो डेवलपर से। डेवलपर को अगर आइडिया नहीं है तो उसको बताओ कि ये टूल होती है, आप यहाँ से मेरे को इम्प्लीमेंट करके दो, राइट। थोड़ा सा ब्यूटीफाई हो जाती है डेटा और कुछ नहीं। जैसे मैं कहूँ कि एक मेरी साइट है, मैं आपको दिखाता हूँ, Dubai S E O company dot A E, एक साइट है Dubai S E O company dot A E, ये ओपन हो गए। तो जैसे अगर मैंने कहीं एफ ए क्यू वगैरह यूज, आप देख रहे हैं किस तरीके से कंटेंट आ रहे हैं, ये आप देखो ये इस तरीके से कितना ब्यूटीफाई लग रहा है एफ ए क्यू। तो ये भी एक Schema ही यूज़ किया हुआ है। मैंने क्लिक किया, पढ़ा, बंद किया, क्लिक किया, पढ़ा, बंद किया। तो आप देख लो कितना ब्यूटीफाई है कंटेंट। तो आपको बताना पड़ेगा कहाँ इम्प्लीमेंटेशन करनी है, एफ ए क्यू के लिए यूज़ करनी है, आर्टिकल्स के लिए करनी है, प्रोडक्ट्स के लिए करनी है, कोई बुक्स लिख रहे हो उसके लिए करनी है, एवरीथिंग यू कैन डू। सब कैटेगरीज के लिए Schema मार्कअप बने हैं और मैंने जो टूल दिया उसमें सब कुछ इम्प्लीमेंट होगा, सब कुछ आप कर सकते हो। तो आप देख लो कि ब्यूटीफाई जो साइट होती है वो परफेक्ट रिजल्ट्स आपको देंगे ही देंगे, नो डाउट। क्लैरिटी होनी चाहिए, बैकग्राउंड आपका वाइट हो तो बेटर होते हैं। अब आप यहाँ पे देख लो किस तरीके से इसकी ब्यूटीफाई की गई है। सो देखने में भी अच्छा लगता है, पढ़ने में भी अच्छा लगता है, डेटा को एनालाइज करना, जैसे कितने अच्छे तरीके से लिखे गए, रेड कलर फिर उसके बाद ब्लैक कलर में। सो स्टेप बाय स्टेप जब आपकी कंटेंट होती है, इमेजेस होते हैं, स्पीक समथिंग, स्पीकिंग वो बता रहा है कि ये चीज़ें ऐसी होती है, तो वो अपने आप ऑटोमेटिकली अच्छी लगने लगती है, राइट। तो आपको Schema मार्कअप करने ही है इम्प्लीमेंट। H T T P S फिर मैं करूँगा ऐसा कि कभी भी फ्यूचर में Schema मार्कअप के बारे में एक वीडियो बनाऊंगा जब मेरी साइट पूरी तरह से रेडी हो जाएगी और when I will be use in the HTML site, तो मैं डेफिनेटली इसकी एक वीडियो बना लूँगा, फिर मैं लाइव में आपको इम्प्लीमेंट करते हुए भी बता दूंगा। ऐसे मैंने आपको टूल्स दिया हुआ, कुछ करना नहीं है, जैसे जैसे वो U R L, images, descriptions क्या बनानी है वो सब आप डाल दो तो ऑटोमेटिकली आपकी कोडिंग रेडी हो जाएगी। वो कोडिंग उठाना है और पेस्ट कर देना है अपने HTML साइट में, राइट।
सो फ्रेंड्स, आपको ध्यान रखना इन चीज़ों का। और मैंने बताया technical SEO का मतलब है कि रिजॉल्व एवरीथिंग, कोई भी इशू को छोड़ना नहीं है, सारे डिटेक्ट करके रखनी है। एरर पेजेज है, रीडायरेक्ट है, जो मैंने यहाँ पे सारे बना रखे ना, वो सारे कुछ आपको करने हैं, अदरवाइज प्रॉब्लम आती ही आती है। आपको समझना पड़ेगा, प्रॉब्लम रिजॉल्व नहीं करोगे तो आपको बेटर रिजल्ट्स नहीं मिलेगा। structured data हो गया, open graph, local SEO optimization, इसके बारे में मैं बाद में बताऊंगा फ्रेंड्स, बट एक छोटा सा इंट्रो दे देता हूँ। लोकल SEO optimization का मतलब ये होते हैं, पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे मैंने यहाँ पे लिखा SEO services in Delhi, right, तो ये आप देख रहे हो ना, ये वाली साइड, ये पोर्शन जो ऊपर में आ रही है, this is called a local SEO, Google business listing, इसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो मैं एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ यहाँ पे। Local SEO optimization focuses on improving your website visibility for location based. मैंने भी लोकेशन बेस्ड यहाँ पे सर्च किया है, SEO सर्विसेज इन दिल्ली, जहाँ पे आप रहते हो, राइट, जहाँ पे आप रहते हो, क्या आप नहीं चाहते कि आपकी बिजनेस वहाँ पे टॉप पे दिखे, तो उसी को हम लोकल SEO कहते हैं। तो ये देखो लोकल SEO आ रही है यहीं पे, उसके बाद ऑर्गेनिक की लिस्टिंग आती है। अब देखो उसके नीचे ऑर्गेनिक की लिस्टिंग आ रही है, तो आपको ध्यान रखना है लोकल लिस्टिंग के बारे में। जो ये आती है ना डेटा ऊपर में, जिसमें ये रेटिंग होती है, वो उसी को हम कहते हैं लोकल SEO. यहाँ पे मैंने वही बताया, location based search, it involves optimizing your website for local keywords, claiming and optimizing your Google My Business listing, obtaining online reviews and ensuring consistent NAP यानी name, address and phone number. अब देखो यहाँ पे नेम भी आ रही है, फ़ोन नंबर भी आ रही है, वेबसाइट भी आ रही है, एड्रेस भी आ रहे हैं, सो एवरीथिंग इज है यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे करनी है कि किस तरीके से आपको इम्प्लीमेंट करनी है। फ़ोन नंबर आ रहे हैं, एड्रेस आ रहे, एवरीथिंग आपको एन ए पी का यहाँ पे इम्प्लीमेंट करने होते हैं। तो क्या होता है बेटर रिजल्ट्स के लिए। अब यूजर्स का कभी कभी होता है मैंने ओपन किया, पता नहीं आपको बिजनेस लोकल लिस्टिंग से मिल रही हो ज़्यादा, ऑर्गेनिक पे ना जाकर, इसी को हम इसलिए इसको ऑप्टिमाइज़ करते हैं और इसे लोकल SEO के थ्रू प्रमोट करते हैं। ये मैं नेक्स्ट सेक्शन या इसके बाद वाली सेक्शन में जो ऑफ पेज बता दूंगा, देन उसका लोकल SEO के बारे में भी मैं एक वीडियो बना के ऐड करूँगा, तो आप उस वीडियो से समझ सकते हो कि किस तरीके से N A P system work करता है। Okay, user engagement and dwell time optimization. User engagement and dwell time refer to the interaction है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है फ्रेंड, आप समझना इन चीज़ों को। Interaction and time spent by user on your website, मतलब इंगेजमेंट का मतलब क्या होता है, आपके साइट पे क्या वो सारे कुछ अवेलेबल है जिसके लिए यूजर आया है, जो ऑडियंस आया है, क्या उसको इसके अलावा और कुछ चाहिए, क्या वो सब कुछ हो सकता है कुछ नया चीज़ें मिल जाए। तो वो कहता है कि कितना देर आपके कंटेंट में वो इंगेज होता है, राइट। यहाँ पे मैंने लिखा है user engagement and dwell time refer to the interaction and time spent by the user on website. To optimize your user engagement, to optimize user engagement, focus on creating engaging and relevant content, using clear call to actions, improve page speed, अब देखो page load speed, enhancing readability and ensuring easy navigations. The longer users stay on your site, the better is signal to search engine that you connect to valuable. कहने का जितना टाइम मैंने आपको बताया ना, जितना टाइम यूजर्स आपके साइट पे रुकेगा उतना बेटर आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। आपको ये चीज़ों पे ध्यान रखना पड़ेगा, ये माइंड में रखना पड़ेगा कि कितना बेटर कंटेंट, कितना बेटर प्रोफेशनल साइट आप रेडी कर सकते हो, और सब कुछ टेक्निकल कोई एरर्स नहीं होनी चाहिए, और कितना परफेक्ट आपका कंटेंट होना चाहिए, कितना अच्छा कॉल टू एक्शन होने चाहिए, ये सब होनी चाहिए आपकी, तब जाकर वो यूजर आपके साइट पे रुकेगा। और ये आप सुनिए, यहाँ पे लास्ट में लिखा मैंने, the longer user stay on your site the better it signal to search engine that you content is valuable. अगर वैल्यूएबल है तो डेफिनेटली सर्च इंजन को सिग्नल मिलता है कि ये कंटेंट अप्रोप्रिएट है किसी यूजर्स के लिए। मैं देख रहा हूँ कि 50 क्लिक आए हैं और सब लोगों ने 2 से 3 मिनट का टाइम दिया है, तो क्या होता है वो ऑटोमेटिकली आपकी साइट वहाँ पे ऊपर हो जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, राइट। उसको ध्यान में रखना है। यूजर जनरेटेड कंटेंट optimization सबसे इंपॉर्टेंट कि कंटेंट में क्या होती है, यूजर जनरेटेड। मैंने ऑफ पेज में तो बताया, सॉरी ऑन पेज में तो बताया था कंटेंट के बारे में। User generated content refers to content created by your website users such as reviews, comments और forums discussions. Optimize UGC by encouraging user contribution, moderating content for quality, implement spam filters and showcasing valuable UGC to enhance trust and credibility. User generated content refers to the content क्या होता है फ्रेंड्स कि created by the website researcher, reviews, contents. Friends क्या होता है, आप ब्लॉग करते हो, आर्टिकल करते हो, क्या आप नहीं चाहते कि बहुत सारे लोगों के रिव्यूज आए, बहुत सारे लोगों के कंटेंट या कमेंट्स आए? तो क्या होता है कि जब आप बहुत इन्फॉर्मेटिव कंटेंट, एक क्रेडिबिलिटी बनती है, एक मतलब बनता है यार इसने बहुत अच्छा कंटेंट लिखा और मेरे को और भी नॉलेज चाहिए, या मुझे लगा कि thanks तो कहना ही बनता है क्योंकि इन्होंने इतनी अच्छी कंटेंट प्रोवाइड की है विद प्रैक्टिकली, इन्होंने बताया कि कैसे ये चीज़ें जनरेट होती है, तो डेफिनेटली आप कमेंट्स करोगे। तो यूजीसी कंटेंट optimization एक परफेक्ट पार्ट है फॉर द SEO के लिए जो आपको यूज करना चाहिए, राइट। इसके बारे में मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। अगर आपको ये कंटेंट चाहिए तो फ्रेंड्स आप मेरे को कमेंट्स कर देना, डेफिनेटली मैं आपको वो चीज़ें प्रोवाइड कर दूंगा। और अपना ईमेल आईडी बिल्कुल शेयर करें, वहाँ से नहीं कर सकते तो अबाउट अ सेक्शन में जाओ, जैसे मैं यहाँ पे आता हूँ, राइट, मैं अपने चैनल्स पे आता हूँ, यूट्यूब में आता हूँ और यहाँ पे आकर अबाउट अस के सेक्शन में फिर मैंने अपना ईमेल आईडी और यहाँ पे फ़ोन नंबर दे रखा है।
में जाते थे।
आप व्हाट्सअप कर सकते हो इस नंबर पे या मेरे को मेल कर सकते हो। सो मैं कंटेंट ये वाली ऑन पेज की जो मैंने या टेक्निकल की है वो सब प्रोवाइड कर दूंगा, राइट। देन आप उन चीज़ों से कंसीडर कर सकते हो कि आप मतलब कि किस तरीके से उस कंटेंट को आप यूज कर सकते हो अपनी साइट के लिए, राइट। आपको ये ध्यान रखना है। Social media integration and optimization, एक तो मैंने आपको अभी बताया था ये चीज़ के बारे में सोशल मीडिया इंटीग्रेशन के लिए कि ओपन ग्राफ यूज़ करना है, ट्विटर कार्ड यूज़ करना है, जो इंपॉर्टेंट होते हैं, चाहे HTML साइट हो, चाहे वो वर्डप्रेस की साइट हो या कोई अनदर टेक्नोलॉजी में हो, आप यूज़ करोगे आपको बेनिफिट्स मिलना है। तो मैंने लिखा भी है, integrate social media sharing buttons on your website to encourage users to share your content on platform like Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram, Kelo, etc. Optimize your website content for social sharing by including open graph tags and the Twitter card tags to control how your content appears when shared on social media. आप समझ गए होंगे मेरा, मैंने क्यों इन चीज़ों को यहाँ पे मेंशन कर रखा है। इसलिए मेंशन कर रखा है कि लोगों को एक सिग्नल मिलती है कि एक हमने जो चीज़ें ब्लॉग में पब्लिश किया, क्या वो यूज़र तक पहुँच रहा है या नहीं, क्या वो लिंक मैंने अपने साइट में लगा रखा है या नहीं, ये सब चीज़ें मायने रखती है। जैसे फेसबुक की लगा रखी है, ट्विटर की लगा रखी है, लिंक्डइन पहले गूगल प्लस चलते थे, अब नहीं चलते। ये लिंक मुझे रिमूव करनी है, ये मैं हटा दूंगा। और उसके बाद ये देखो यहाँ पे मैंने लिंक्डइन के लगा रखे हैं, तो आप देख सकते हो यहाँ पे वो सारे चीज़ें मैंने यहाँ पे लगा रखा है जो इसको मेरे को बेनिफिट्स मिलना है, राइट। तो कहने का मतलब ये है कि हमें वो सारे कंटेंट को, हमें वो सोशल सिग्नल से आइकन भी लगाने चाहिए जो मेरे साइट का एक पार्ट है, जहाँ मैं रेगुलरली कंटेंट को अपडेट करता हूँ, तो उन उसमें लगाने का बेनिफिट्स भी आपको मिलेंगे। जैसे मैंने अपना सोशल को सिग्नल दे रखा है यहाँ पे, सो आप देख सकते हो फेसबुक की जो मैंने पेज बना रखी है, सो एवरी डे मैं अपडेट करता हूँ। देखिए आप उन्नीस नाइनटीन आवर्स, सो मैंने यहाँ पे कर रखा कीवर्ड रिसर्च के बारे में दो दिन पहले बताया था, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग कोर्सेज। सो जो भी मैं यहाँ पे मेंशन करता हूँ अपने ब्लॉग्स में या मैं अपना जो वीडियो बनाता हूँ वो डेफिनेटली मैं यहाँ पे मेंशन करता हूँ, सो कि ताकि वो एक रीडेबल हो, ताकि यूजर्स के पास सही चीज़ें पहुँच सके। इम्प्लीमेंटेशन जो करता हूँ उसकी लाइव में पूरी जो डिटेल्स बनाता हूँ वो सब मैं सोशल में शेयर करता हूँ ताकि एक अच्छा ऑडियंस मिले। अब देखो फाइव के फॉलोअर्स अभी तक बने हैं यहाँ पे, फाइव पॉइंट टू के लाइक्स। सो डिपेंड्स ऑन कि किस तरीके से आप उसे ऑप्टिमाइज करते हो अपने कंटेंट को, किस तरीके से उससे बिजनेस ओरिएंटेड बनाते हो, एक यूजर्स क्या सोचता है उस बारे में, किस तरीके से आप लिखते हो। जैसे मैंने लिखा are you take to ready to take your website to the new heights, discover the hidden treasure of SEO with our guide on search, keyword search, the heart of SEO. So content creative नहीं होंगे ना तो सोशल नहीं होती है, आप समझ सकते हो।
सौ में एक ही लोग होते हैं जो मतलब कि आप समझ सकते हैं कि उनकी वैल्यू क्या होती है, उस कंटेंट की वैल्यू क्या होती है। तो आपको भी वही चीज़ यहाँ पे समझानी है कि कंटेंट की वैल्यू क्या है, आपने जो लिखा है 2000 वर्ड्स की, 5000 वर्ड्स की, उसकी वैल्यू क्या है, ये बताना होता है। तो डेफिनेटली मैं आपको कहूँगा, सजेस्ट करूँगा कि सोशल मीडिया के जो चैनल्स होते हैं वो अपने साइट से इंटीग्रेट करें और ट्विटर कार्ड और ओपन ग्राफ कार्ड को ज़रूर इंटीग्रेट करें अपने वेबसाइट के अंदर, किसी भी टेक्नोलॉजी में आप बनाते हो। ओके फ्रेंड्स, मैं अब बात करता हूँ कंटेंट सिलोंग एंड टॉपिक क्लस्टर्स के बारे में। कंटेंट या टॉपिक क्लस्टर किसे कहते हैं? Involves organizing your website content into distinct themes और topics. This strategy helps search engine understand the relationships between your pages and enhances the internal linking structure. जो मैं इंटरनल लिंकिंग की बार बार बात कर रहा हूँ कि कंटेंट में क्यों ज़रूरी है, उसी चीज़ के बारे में यहाँ पे बता रहा है। क्योंकि अगर आप मान लो कि एसईओ की एक टेक्नोलॉजी है जिसके अंदर कितने सब ब्रांचेज होते हैं, आपने उन सब ब्रांचेज को उस पेज में कनेक्ट कर देते हो तो वो एक स्ट्रॉन्ग स्टेबिलिटी बनती है, एक क्रेडेंशियल्स बनते हैं एक यूजर्स के माइंड में कि अगर आप एसईओ सर्विस देते हो कितने सारे पाथ हैं यार, इतने अंदर इतने वर्क करने पड़ते हैं, उसकी पूरी details with infographics, with images, with internal linking, ताकि वो चीज़ें थोड़ा सा अंडरस्टैंडेबल हो for the audience, for the search, दोनों के लिए ज़रूरी है। By creating a clear topical hierarchy you can improve SEO and user experience, आपका डेफिनेटली इंप्रूव होगा। मल्टीलिंगुअल और international SEO, if your web if your website targets multiple languages or international audiences, implementing multilingual SEO practices. This includes using hreflang tags to indicate languages and regional targeting, providing, जैसे होते हैं ना बहुत सारे लोग होते हैं कि मल्टीलिंगुअल साइट चाहिए, जैसे मैं कहता हूँ म्यूजिक की साइट होते हैं, लोग इंग्लिश में भी होते हैं और फ्रेंच में भी होते हैं, जर्मनी में होते हैं, जर्मन लैंग्वेज होती है, जापानीज होते हैं, चाइनीज होते हैं। सो एवरी लैंग्वेज में साइट बनाना, भाई वहाँ का ऑडियंस है तो वो जापानीज पसंद करेंगे, अनदर कंट्री चाइनीज है तो चाइनीज पसंद करेंगे, तो उसे कहते हैं मल्टीलिंगुअल लैंग्वेज। जैसे मैं कहूँ ना, कोई अगर मैं आपको दिखा देता हूँ, एग्जाम्पल मिल जाएंगे तो, जैसे मैं कहूँ कि कन्वर्टर होते हैं आज के डेट में M P three converter, okay. अब मैं देखता हूँ कि कितने लोगों ने यहाँ पे मल्टीलिंगुअल यूज़ किया हुआ, बहुत लोग यूज़ करते हैं क्योंकि डेफिनेटली वो सारे यूज़ करते हैं, ऐसी साइटें मैक्सिमम मैंने देखा यूज़ करते हैं। Audio video converter, so they are using converter और नॉट नहीं पता, ये कन्वर्टर, ये तो इन्होंने video video tools right, convert API tools हो गए। कंट्री जहाँ पे होती है वो ज़्यादा बेटर होंगे।
सो मेरा पर्पस क्या है बताने का इस टूल का कि बहुत सारी कंट्री होती है कि यार मैंने कोई कोई सॉन्ग्स करना, हिंदी सॉन्ग्स हो गए, इंग्लिश सॉन्ग हो गए, किसी को इंग्लिश वाले को हिंदी समझ में नहीं आती है और समझ रहे हो कि मेरा कॉन्सर्न क्या है, तो क्या होता है वो मतलब कि एज ए लैंग्वेजेज, ये आप देखो ये मिल गए यहाँ पे, ये देखो इंग्लिश में है, फ्रेंच में है, डच में है, और भी अनदर जापानीज है, जो भी चैनल है सारे हैं यहाँ पे। सो कहने का पर्पस ये हिंदी में भी है, आ, सारे में, इटालियन में है, ये टर्की लग रहा है, ये इंडोनेशियन। सो आप देख सकते हो यहाँ पे स्पेन, स्पेन की भी है, पुर्तगालीज है, पुर्तगाल। सो यहाँ पे इन्होंने कर रखा है। तो मतलब इसी को मैं कह रहा हूँ इंटरनेशनल लैंग्वेज, मतलब कि अगर आपकी साइट है मल्टीलिंगुअल हो, यानी मल्टी लैंग्वेज में बनी हो, तो आपको ये कन्वर्टर करना ही पड़ेगा। और इसके मैं कंट्रोल यू में चलता हूँ तो डेफिनेटली ये इसने यहाँ पे एच आर एफ ये देखो ये यूज किया हुआ है। जब आप डेवलपर करोगे मेरे को भाई मल्टीलिंगुअल में साइट चाहिए तो इस तरीके से आपकी साइट बनेगी। डेटा लैंग ई एन हो गए इंग्लिश के लिए, एफ आर हो गए फ्रेंच के लिए, डी हो गए जर्मनी के लिए, इस तरह के ओ कोरिया, जे जापान, पी टी, मतलब इस तरीके से ई एस स्पेनिश हो गए, स्पेन आ रहे हैं ना ये। तो मतलब मल्टीलिंगुअल जब आप यूज करते हो, जो मैं यहाँ पे डिस्कशंस कर रहा हूँ, तो डेफिनेटली आपको इस तरीके से टारगेटिंग करने पड़ते हैं। आपको बताना पड़ता है कि आपकी जो साइट हो, पेज हो, वो वहीं के लिए ओपन हो, फ्रेंच के लिए, बिकॉज इंडिया में ओपन करने का तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो डेफिनेटली आपको फ्रेंच लैंग्वेज में तो फ्रेंच में ओपन हो, जर्मनी हो तो जर्मनी में ओपन हो, जैसे मैं कहूँ कि दुबई हो तो वहाँ अरेबिक चलते हैं तो अरेबिक लैंग्वेज में वहाँ पे ओपन हो। इसके लिए हम लोग मल्टीलिंगुअल यूज करते हैं, यानी इसे हम इंटरनेशनल SEO कह सकते हैं। अगर आपकी मल्टीलिंगुअल साइट है तो डेफिनेटली आपको इसको फॉलो करना पड़ेगा, आपको डेवलपर को गाइडलाइंस देने पड़ेंगे इसके लिए किस तरीके से ये सिस्टम वर्क करता है। Review and monitor analysis. Regularly review and monitor your website analytics using tools like Google Analytics. Analyze user behavior, traffic sources, conversion rate, and other key metrics to identify areas for improvement and make data driven decisions for your SEO strategy. कहने का मतलब ये मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब आप साइट बना लेते हो, जब आपको रिजल्ट्स नहीं आ रहे या आ रहे हैं, दोनों मायने में आपको गूगल एनालिटिक्स और वेब मास्टर टूल्स को कंसीडर करना होता है। क्या यूजर्स आ रहे हैं, किस तरीके का यूजर है, कितने देर वो साइट पे रुक रहा है, कितने समय में वो स्किप कर जाता है, मेरी साइट की बाउंस रेट क्या है, किस तरीके की ट्रैफिक आ रही है, किस कंट्री से आ रही है, किस स्टेट से आ रही है, कितना टाइम वो लगाता है। So lots of the things in the analytics आप एनालाइज कर सकते हो और बेटर इम्प्रूव कर सकते हो। उससे मैं आइडिया लगता है कि क्या हमें और कितनी इम्प्रूवमेंट की साइट में ज़रूरत है। तो ये एक technical SEO की ये भी एक पार्ट है, क्योंकि आप एनालाइज नहीं करोगे तो आपको रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे।
By addressing these on-page SEO factors, you can optimize your website to improve search engine visibility, enhance user experience, and drive organic traffic to your SEO services. Remember to regularly review and update your SEO practices to align with search engine algorithm updates and industry-based practices. कहने का मतलब कि analytics, Google analytics and web master tool दोनों को आपको रिव्यू करना बहुत ही ज़रूरी है। जब आप साइट को इंटीग्रेट कर, जब आप प्रमोशन कर रहे होते हो या जब आपको रिजल्ट्स मिल रहे हैं, रैंकिंग आ रही है, तो आपको रिव्यू करना जरूरी है कि और हम बेटर कैसे कर सकते हैं, कितने लोग हमारे साइट पे आते हैं, क्या स्टडी करते हैं, क्या वो सर्च करते हैं, किस तरीके के कीवर्ड सर्च करते हैं। So lots of the things हैं जो एनालाइज करने में हेल्प करती है, तो आपको इसे भी ध्यान में रखना पड़ेगा, अदरवाइज इश्यूज आ सकते हैं। तो आपको एवरी एस्पेक्ट, जितने भी टेक्निकल इश्यूज आज हमने डिस्कशंस किए हैं वो सारे आपको कंसीडर करने पड़ेंगे। सारे जो मैं ऑन पेज बता रहा हूँ और बताया हूँ जो प्रीवियस वीडियो में, उसे कंसीडर करने पड़ेगा आपको। अगर आप डायरेक्ट आप एसईओ जानते हो तो technical SEO आप देख सकते हो, अगर आप बिल्कुल बिगिनर्स हो तो डेफिनेटली आप वन बाय वन वॉच करो, जिससे आपको वन बाय वन आइडिया लगते जाएंगे। कोई भी इशूज आती हैं आप डेफिनेटली मेरे को कमेंट्स करें और मेरे अबाउट सेक्शन में मेरा नंबर आप व्हाट्सअप करें, ज़्यादा बेटर होगा। और मेरे ईमेल को यूज करके आप मेरे को मेल सेंड कर सकते हो। सो मैं एनालाइज कर सकता हूँ, बता सकता हूँ कि कहाँ इशूज है, कैसे उसको सही करना है, राइट। और एक सबसे फ्रेंड टेक्निकल इशूज में आती हैं जो मैं डिस्कस करना चाहूँगा यहाँ पे, वो मैं चाहता हूँ कि इस मैंने इसको क्लोज कर दें, वो है Google guidelines, web master guidelines. ये आप देखो यहाँ पे आ रही है, इसके लिंक मैं फ्रेंड डाल दूंगा। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मैं अपना एक गूगल गाइडलाइंस बना लूँ जिसमें कि आपको मैं वो सारे कुछ डेटा दे सकूँ, समझा सकूँ क्या चीज़ें होती है, राइट। मैं इसको नोट भी कर लेता हूँ ताकि मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूंगा। फ्रेंड ये देखो technical requirements, spam policies, everything, SEO fundamentals में क्या ज़रूरी है क्या नहीं ज़रूरी है, क्रॉलिंग एंड इंडेक्सिंग में क्या इशूज आते हैं, आप देख रहे हो ना यहाँ पे एवरीथिंग, यूआरएल स्ट्रक्चर कैसा होना चाहिए। तो जितना मैंने पढ़ाया है ना उसकी बिल्कुल आप कर सकते हो। This one is the summary, ये समरी है जो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। Sitemap कैसे होने चाहिए, क्रॉलिंग में क्या इशूज होने चाहिए, Robots.txt बताया किस तरीके से बनने चाहिए, कैनोनाई कैनो हाँ कैनोलाइजेशंस बताया किस तरीके से आपका यूआरएल होने होने चाहिए, कैनोनिकल नहीं होंगे तो डेफिनेटली इशूज आएंगे, जो मैंने आपको बताया था ये सारे। सो आप देख रहे हो एएमपी जो होते हैं Google search guidelines for the mobile के लिए, ये होना चाहिए, परफेक्ट होनी चाहिए एएमपी, ठीक है। जावास्क्रिप्ट के बारे में, page and content meta data के बारे में, रिमूवल कर सकते हो किस तरीके का, site moves and changes, ranking and search appearance, everything. So आप देख सकते हैं लॉट्स ऑफ द थिंग है, लिस्टिंग फीचर एवरीथिंग है। जो गाइडलाइंस ये बता रहा है कि हाँ जो चेंजेस होंगे वो भी आती है, मॉनिटरिंग एंड डिबगिंग किस तरीके का आपको सामना करना पड़ता है एरर्स के लिए। सो डेफिनेटली अब ये जैसे डेटा है रैंकिंग एंड सर्च ऐप है, ये मेरी जो ऑफ पेज होगी उसमें बताऊंगा उस सब के बारे में भी। So one by one, but मैं ये गाइडलाइंस आपको यहाँ पे शेयर कर दूंगा कि आप कोई भी टेक्निकल इशूज आती है और अगर लगता है कि नहीं आपको गूगल की गाइडलाइंस की ज़रूरत है तो आप इस गाइडलाइंस को फॉलो कर सकते हो, कोई इशू नहीं है, डेफिनेटली आप करो और इसके डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट। ये रहे टेक्निकल रिक्वायरमेंट्स। तो आपको ये सब चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। टेक्निकल रिक्वायरमेंट में क्या क्या ज़रूरी है, सब टेक्निकल रिक्वायरमेंट जो मैंने बता दिया वो अलग चीज़ है, स्पैम में क्या होती है, की बेस्ट प्रैक्टिस है, ये सब आपको देखने पड़ेंगे। बता तो दिया है सब कुछ मैंने, बट इम्प्लीमेंटेशन जब तक आप खुद से इम्प्लीमेंट नहीं करोगे तो रिजल्ट्स नहीं मिलने। यार एसईओ में ये है कि जब तक इम्प्लीमेंटेशन ऑन आपका रिसर्च हो, आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप गाइडलाइंस लो एक्सपर्ट की, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप गूगल से ले सकते हो। बट मेरा सजेशन है कि आप मेरे वीडियोज़ को देखो, समझो, एक बार नहीं समझ में आया दूसरी बार देखो, डेफिनेटली आपका कॉन्सेप्ट क्लियर होगा और कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तभी आपको बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे, राइट। किसी भी तरीके का प्रॉब्लम है फ्रेंड्स, डेफिनेटली आप कमेंट्स करो, आपको मैंने बताया ईमेल कर सकते हैं, कोई मेरे मोबाइल नंबर पे आप व्हाट्सअप कर सकते हो कि मैंने आपका वीडियो देखा और ये मेरे को इशूज या मेरे को ये समझ में नहीं आई, सो डेफिनेटली हम कॉल कर ले या हम उसे मेल के थ्रू आपको बता दूं, राइट, जैसा आपको लगता है। तो फ्रेंड मैं चाहूँगा कि नेक्स्ट वीडियो जो मैं आऊँगा वो ऑफ पेज एसईओ के लिए होंगे, ठीक है। उसकी दो तीन सीरीज बनाऊँगा क्योंकि वो काफ़ी बड़े सेशन है ऑफ पेज की। आप देख लो यहाँ पे कितने ज़्यादा मैंने डेटा तो रेडी करना शुरू कर दिए, बहुत ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे जो मैं बताऊँगा, पूरी एडवांस ऑफ पेज की स्ट्रैटेजी है साथ में। अब देख लो कितनी सारी चीज़ें हैं। तो इसके बारे में पूरी लिंक बिल्डिंग स्ट्रैटेजी के बारे में हम डिस्कस करेंगे ऑफ पेज एसईओ में, राइट। और मैं चाहूँगा फ्रेंड्स कि जो लोग मेरे चैनल्स पे आते हैं नए, वो डेफिनेटली मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इससे एक थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है वीडियोस बनाने में। मैं चाहूँगा फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, क्योंकि कोई चीज़ें आप अगर सीखने आए हो तो डेफिनेटली वो परफेक्ट होना चाहिए, वो हंड्रेड परसेंट होना चाहिए।
अभी मैं कहूँ कि अभी आप गूगल में जाते हो क्या करते हो, कोई कीवर्ड ही तो टाइप करते हो ना, दैट इज कॉल्ड, ये इसका एक नया नाम आ गई है prompt, that is called a prompt, यानी कि कुछ ऐसे।
अब मेरे वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तभी आपको क्लियर कॉन्सेप्ट समझ में आएगी कि चीज़ें हो क्या रही है। और जब आप मेरे चैनल्स पे आते हो तो डेफिनेटली यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे व्यू फुल प्लेलिस्ट जो मैंने कंप्लीट एसईओ कोर्सेज मैंने अपने नाम से बना रखा है, इस पर आना है आपको, यहाँ पे देखना है। आज मैं जो वीडियो बनाया वो भी आज अपलोड कर दूंगा, so you can watch here the technical SEO. और फ्रेंड मैं चाहूँगा आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स करें, क्योंकि इसके बिना मोटिवेशन नहीं मिलती है। तो मोटिवेशन के लिए सबसे ज़रूरी है कि आप उसको स्टडी करो, क्योंकि चीज़ें बताई गई नॉलेजेबल, प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंटेशन। और फिर मैं चाहूँगा कि आप जब नेक्स्ट वीडियो पे मेरे आओगे ऑफ पेज एसईओ पे, definitely you will be impress, क्योंकि मैं उसमें काफ़ी कुछ लेटेस्ट टेंडेंसी बताने जा रहा हूँ। जो लिस्ट बनाने में मुझे काफ़ी टाइम लगते हैं, समझने में टाइम लगते हैं, तब मैं उसको बताऊँगा, वो भी प्रैक्टिकली कैसे इम्प्लीमेंटेशन करने हैं। और तब तक के लिए friends, good day, good day for all of you.